Good morning students, myself Doctor Deepak Kumar Singh, Mukhyamantri Abhyuday Yojana में आप लोगों का स्वागत करता हूँ। बच्चों, हम लोग पढ़ रहे थे प्लांट फिजियोलॉजी, <clears throat> उसी के कंसिक्वेंसेस में आगे हम लोग पढ़ रहे हैं। एक नया टॉपिक के साथ शुरू करेंगे जो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जिसका नाम होता है फोटोसिंथेसिस इन हायर प्लांट। अभी हम लोग क्या पढ़ रहे हैं कि हम लोग पढ़ रहे हैं प्लांट फिजियोलॉजी पढ़ रहे हैं, प्लांट फिजियोलॉजी पढ़ रहे हैं। और प्लांट फिजियोलॉजी में हम लोगों ने जो है दो टॉपिक ऑलरेडी पढ़ रखा है। पहला था क्या, transport in plant, transport in plants, और दूसरा क्या था, मिनरल न्यूट्रिशन, मिनरल न्यूट्रिशन। ये दोनों हम लोग ऑलरेडी पढ़ रखा है। और तीसरा जो हम लोग पढ़ने जा रहे हैं वो टॉपिक है बहुत ही interesting topic, photosynthesis in higher plant. क्या पढ़ेंगे? Photosynthesis in higher plants. तो ये दोनों हम लोगों ने लास्ट वीडियो में, कई वीडियोज हैं उसमें पढ़ लिया है। और ये हम लोग अब क्या पढ़ने जा रहे हैं, फोटोसिंथेसिस इन हायर प्लांट। अब शुरू करते हैं, थोड़ा कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट हम लोग समझते हैं। देखो, एक प्रोसेस होती है जिसको कहते हैं फोटोसिंथेसिस। अब जो एनसीईआरटी के कंसर्न में हमको देखना है फोटोसिंथेसिस, तो इन्होंने एनसीईआरटी में ये कंसर्न है कि इन हायर प्लांट, इसमें इन हायर प्लांट। तो एनसीईआरटी के कंसर्न में हम देखें तो किसमें कर, देखना है हमको, केवल हायर प्लांट्स में देखना है, लोअर में नहीं। तो इसका ये मतलब नहीं है कि हायर प्लांट में ही फोटोसिंथेसिस होता है, लोअर में नहीं होता है। तो क्या होता है फोटोसिंथेसिस किसमें होता है? वो हर वो ऑर्गेनिज्म जो फोटोसिंथेसिस करता है आ, वो क्या करता है, उसमें कुछ कुछ फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक फीचर और उसके कुछ मिनिमम रिक्वायरमेंट होती हैं उस प्रोसेस को करने के लिए फोटोसिंथेसिस को। अगर हम इसको एक इस प्रोसेस को कंसर्न करें, अब इसमें थोड़ा डिटेल करें, तो ये कहते हैं कि ये एक तरह का फिजिको केमिकल प्रोसेस है। कैसा प्रोसेस है? फिजिको केमिकल प्रोसेस है। फिजिको का मतलब ये हो गया कि इसमें क्या है, कहीं फिजिकल फोर्स की एप्लीकेशन है या फिजिक्स का कहीं एप्लीकेशन है, वो क्या है तुम्हारा फिजिको में लाइट, और केमिकल का क्या है, कोई केमिकल सिंथेसिस हो रही थी, वो थी केमिकल। तो ये क्या था, हम ये ये जो प्रोसेस हम लोग पढ़ रहे थे ये कैसी प्रोसेस है, फिजिको केमिकल, क्योंकि इसमें लाइट एनर्जी का कन्वर्जन होता है किसमें, केमिकल एनर्जी में। किसमें होता है, लाइट एनर्जी का कन्वर्जन क्या होता है, केमिकल एनर्जी में। इसलिए फोटोसिंथेसिस को हम क्या कहते हैं, फिजिको केमिकल प्रोसेस कहते हैं। अब देखो यहाँ पे था फोटोसिंथेटिक, जो फोटोसिंथेसिस करता है उसको कहेंगे फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिज्म, सिंथेटिक ऑर्गेनिज्म।
या उसको हम दूसरा नाम देते हैं ऑटोट्रॉप। क्या कहते हैं? ऑटोट्रॉप। तो जो फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिज्म ये होता है वो क्या हो सकते हैं? माइक्रोब्स भी हो सकते हैं। माइक्रोब्स में कौन-कौन हो सकता है? तो माइक्रोब्स में बहुत से पढ़ा होगा आपने, कुछ बैक्टीरिया होते हैं, बैक्टीरियल फोटोसिंथेसिस जिसमें कहते हैं। दूसरा ब्लू ग्रीन एल्गी जिसको हम क्या कहते थे? साइनोबैक्टीरिया कहते थे। बैक्टीरिया यहाँ लिखोगे सम बैक्टीरिया, सभी बैक्टीरिया फोटोसिंथेसिस नहीं करते हैं। बैक्टीरिया हो गया, ब्लू ग्रीन एल्गी हो गया। फिर उसके बाद क्या होता है जो हायर प्लांट, उसके बाद आप इस इसी में अगर कंसर्न करना चाहें तो एल्गी को भी ले सकते हैं। फिर उसके बाद जो आता है हमारा कौन है, ये हायर प्लांट है, हायर प्लांट्स। तो ये जो है हमको इन सबसे कंसर्न नहीं करना है, इसके बारे में थोड़ा थोड़ा पढ़ लेंगे आगे। बैक्टीरियल फोटोसिंथेसिस कैसे होती है और ब्लू ग्रीन एल्गी इन सब में क्या क्या सिस्टम होता है, एल्गी में क्या होता है। अब हम लोग कंसर्न करने जा रहे हैं हायर प्लांट में। देखो जो फोटोसिंथेसिस होती है इसकी, इसकी कुछ प्रॉपर्टी जो है वो जो है इसको यूनिक बनाती है। इसकी फोटोसिंथेसिस जो प्रोसेस होती है उसकी कुछ प्रॉपर्टी ऐसी है जो कि इसको यूनिक बनाती है। तो पूरे लाइफ की फॉर्म की बात करते हैं तो हम जानते हैं कि इंपॉर्टेंस ऑफ O2, oxygen कितनी इंपॉर्टेंट हमारे बॉडी के लिए या फिर हमारे सर्वाइवल के लिए, लाइफ के लिए। एक तो पहले क्या होता है कि इस प्रोसेस में O2 release होता है, इवॉल्व होता है। O2 का क्या होता है, इवोल्यूशन होता है। तो पहला अगर पूछा जाए सोर्स ऑफ ऑक्सीजन तो हम क्या कर देंगे कि हाँ ऑक्सीजन जो होता है फोटोसिंथेसिस एक प्रोसेस है, उससे हमको मिल सकता है। दूसरा ये है कि ये जो होता है प्राइमरी फूड होता है। इस प्रोसेस की वजह से हम क्या बनाते हैं, primary food for all life form, for all life form. इस अर्थ पे जितने भी लाइफ फॉर्म्स हैं उन सब के लिए ये फूड बनाता है। कौन? ये प्रोसेस फोटोसिंथेसिस। तो फोटोसिंथेसिस जो कहोगे ये क्या, फोटोसिंथेसिस जो होता है ये इसको हम कहेंगे बेसिस, क्या है, basis of life on earth. बोलोगे फोटोसिंथेसिस बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोसेस है, इतना इंपॉर्टेंट है कि इसको हम ये भी कह सकते हैं कि ये बेसिस होता है लाइफ का, अर्थ पे लाइफ का, लाइफ के लिए ये बेसिक है, बेसिस है जिसकी वजह से लाइफ एग्जिस्ट करती है। तो कहोगे किस किस टर्म में, तो कहोगे क्योंकि ये फोटोसिंथेसिस होने की वजह से ऑक्सीजन इवॉल्व होता है और ऑक्सीजन बहुत से जैसे हमारे ब्रीदिंग हो गई और बहुत से रिएक्शंस में पार्टिसिपेट करता है। दूसरा है फूड है, फूड भी क्या होता है, प्राइमरी रिक्वायरमेंट होती है हर लिविंग ऑर्गेनिज्म की को ज़रूरी होती है। अगर यहाँ पे आपको थोड़ा सा अगर कुछ आइडिया होगा रिस्पायरेशन के बारे में, एक जो तो सेलुलर रिस्पायरेशन के बारे में अगर आइडिया होगा बच्चों, तो आप ये देख सकते हो सेलुलर रिस्पायरेशन में हम क्या करते हैं, ऑक्सीडेशन ऑफ फूड स्टफ करते हैं। क्या करते हैं, ऑक्सीडेशन ऑफ फूड स्टफ। तो फूड मॉलिक्यूल को जो है उसको हम क्या करते हैं, ऑक्सीडेशन करते हैं। तो इसका मतलब फूड में क्या हो सकता है, तो वो क्या हो सकता है, प्रिफरेबली कार्बोहाइड्रेट होता है, कार्बोहाइड्रेट होता है। अब इसका हमको क्या करना है, ऑक्सीडेशन करना है। तो यहाँ हमने ले लिया क्या है, कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट। इसी का ऑक्सीडेशन करेंगे तो ऑक्सीडेशन में किसकी ज़रूरत पड़ेगी, ऑक्सीजन की, और ये बन जाएगा तुम्हारा एनर्जी। क्या बनेगा, एनर्जी रिलीज होगी। तो अगर हमको एनर्जी चाहिए तो हम क्या करेंगे, फूड का ऑक्सीडेशन करेंगे, किसके प्रेजेंस में, ऑक्सीजन के प्रेजेंस में। इसका ये मतलब है कि ये जो फूड बन रहा था अल्टीमेटली क्या बनना था, शुगर बनना था, ये आएगा कहाँ से, शुगर कहाँ से आएगा, तो ये इसी प्रोसेस से आएगा, फोटोसिंथेसिस से। दूसरा है ऑक्सीजन चाहिए, वो कहाँ से आएगा, तो इसी प्रोसेस से आएगा। इसका ये मतलब है कि ये तो पहले है, दूसरा ये है, मतलब कि इसके ही प्रोडक्ट को कहीं ना कहीं ये यूज करके हम एनर्जी लेते हैं, ठीक है। तो हम क्या देखें यहाँ पे, फोटोसिंथेसिस बहुत इंपॉर्टेंट प्रोसेस है। ऐसा इसलिए इंपॉर्टेंट प्रोसेस है क्यों, क्योंकि वो जो होता है बेसिस ऑफ लाइफ होती है और उसकी वजह से ही क्या लाइफ एग्जिस्ट कर रही है। ऐसा इसलिए होता है कि इसमें दो तरह के प्रोसेस होती है। पहला तो है कि इस प्रोसेस में ओ टू इवॉल्व होता है और दूसरा है कि प्राइमरी फूड का सोर्स होता है। ये अल्टीमेटली हम लोग प्लांट पे ही डिपेंडेंट होते हैं, तो ये करते हैं। अब बात आती है कि जो फोटोसिंथेसिस है, अगर मान लो, जैसे अगर मान लो फोटोसिंथेसिस बहुत इंपॉर्टेंट बता रहे हैं, अगर अज्यूम करो कि फोटोसिंथेसिस ना हो तो क्या नहीं होगा, तो पहला तो फूड नहीं होगा, चलो इसको, इसको बाद में देखते हैं, पहले ये देखते हैं ऑक्सीजन। अगर मान लो ऑक्सीजन का ऑक्सीजन हो ही नहीं एटमॉस्फेयर में, फिर क्या होगा, तो ऑक्सीजन जब नहीं होगा तो जो एयर प्रेशर है, ऑक्सीजन नहीं होगा तो क्या कंसिक्वेंसेस हो सकते हैं। तो ऑक्सीजन अगर नहीं होगा तो सबसे पहले तो होगा रिस्पायरेशन वाला जो ऑक्सीडेशन ऑफ फूड स्टफ होगा, जो एनर्जी प्रोड्यूस होती थी वो नहीं होगा, पहली बात। दूसरी बात होगा कि जो पार्शियल प्रेशर है, जैसे एटमॉस्फेयर में बहुत से प्रेशर है, गैसेस के, नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, तो पार्शियल प्रेशर जब इसका नहीं पार्शियल प्रेशर होगा तो प्रेशर में रिडक्शन आएगा एयर प्रेशर में, तो एयर प्रेशर क्या हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा। इसमें और कुछ समझना चाहो, देखो किसी भी चीज़ का अगर कंबशन करना है, जलाना है किसी चीज़ के, जैसे ये कोई मान लो लकड़ी है, इसको जलाना है तो किसकी ज़रूरत पड़ती है, ऑक्सीजन की। और मान लो जो बर्न हो रहा है तो बिना ऑक्सीजन के ये बर्न ही नहीं होगा, तो क्या कंबशन रुक जाएगा। दूसरा क्या होगा, कंबशन जब रुक जाएगा तो ये जो ऑटोमोबाइल्स होते हैं, जो फ्यूल हम यूज करते हैं, डीजल पेट्रोल ये सब आजकल तो बहुत महंगा दाम हो गया है, तो वो, वो क्या हो गया कि आ, इसके ऑक्सीडेशन जो होगा, जो इसका होता है ऑक्सीडेशन, वो ऑक्सीजन के प्रेजेंस में ही होगा, अगर नहीं होगा तो फिर ये पॉसिबल नहीं है। तो समझ लो कि हम लोग जो अभी इतने व्हीकल यूज करते हैं वो सब रुक जाएगा, इलेक्ट्रिकल व्हीकल यहाँ पे काम कर सकता है, एयर प्रेशर रिड्यूस हो जाएगा, एनर्जी नहीं बनेगी। दूसरा क्या होगा, चौथा लाइफ फॉर्म जो ब्रीदिंग रिस्पायरेशन करते हैं वो भी क्या हो जाए, चेक हो जाएगी। तो ये सब कुछ पॉइंट्स हैं जिनको हमको समझना चाहिए कि कितना ज़रूरत है। अगर ऑक्सीजन ख़त्म हो जाए तो अभी कुछ केसेस में देखा होगा कोविड में कितनी ज़रूरत थी ऑक्सीजन सिलेंडर की, तो कितना इम्पोर्टेंट है ऑक्सीजन, ये तो अभी हम लोग कुछ महीनों, लास्ट महीनों में हम लोग देख लिए थे कि कितना ज़रूरी ज़रूरत है और कितनी इम्पोर्टेंस है इस ऑक्सीजन की।
और ये प्रोड्यूस कहाँ से हो रहा है, एक प्रोसेस है जिसको कहते हैं फोटोसिंथेसिस। अब बात आती है ये करता कौन है, तो हायर प्लांट्स, इसने पहले ही बता दिया कि देखो फोटोसिंथेसिस हायर प्लांट, तो हायर प्लांट जो है उनके बारे में ही हमको पढ़ना है, तो पौधे करते हैं, प्लांट्स जो है वो करते हैं। पूछा जब प्लांट्स के अलावा और भी कोई फोटोसिंथेसिस करता है तो कहोगे हाँ आ, करता है, जैसे कुछ बैक्टीरिया हो गए, साइनोबैक्टीरिया हो गए, ब्लू ग्रीन एल्गी जिसे कहते हैं, ये कहते हैं, कुछ प्रोटिस्ट हो गए, प्रोटिस्टा जैसे कि क्या हो गया, डायनोफ्लैजिलेट्स हो गए, उसके अलावा तुम्हारा ये हो गया क्या कहते हैं यूग्लीना हो गया, ये सब फोटोसिंथेसिस करते हैं, प्रकाश संश्लेषण करते हैं। तो इसमें हमको केवल कंसर्न किसमें करना है, हायर प्लांट्स के लिए करना है। तो अब शुरू करते हैं हम लोग एनसीईआरटी से कि एनसीईआरटी में क्या-क्या इस, इसके बारे में डिटेलिंग की गई है। तो अभी जितना हम लोग बेसिक कॉन्सेप्ट पढ़े उसको हम समझ गए कि हाँ क्या-क्या कैसे होता है। अब उसको एनसीईआरटी की लाइन से क्लियर कर लेते हैं। तो शुरू करते हैं एनसीईआरटी से। कहाँ गया, कहाँ गया एनसीईआरटी, आ गया, आ गया, चला गया, फिर हम्म, आ गया। देखो अब इनकी लाइन को हम लोग धीमे धीमे करके पढ़ते हैं, एक एक करके। देखो चैप्टर का नाम है Photosynthesis in Higher Plant। तो हमको क्या करना है, इस पे कंसर्न करना है हायर प्लांट। तो इसका कहीं कंसर्न नहीं मतलब रखना है कि केवल हायर प्लांट्स करते हैं फोटोसिंथेसिस। इसमें क्या कौन कर सकते हैं, और कौन कर सकता है, बैक्टीरिया भी कर सकता है, ब्लू ग्रीन एल्गी भी कर सकता है, प्रोटिस्ट भी कर सकते हैं, ये सब भी फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं। All animals including human being depend on the plant their food. सभी ह्यूमन हो चाहे कोई भी एनिमल हो, वो हमेशा फूड के लिए, उसको फूड चाहिए। क्यों? ऑक्सीडेशन करने की एनर्जी लाएगा, तो वो डिपेंड करता है फूड पे। तो वो कहाँ से आता है? पौधों से आता है अल्टीमेटली, चाहे किसी से। जैसे कोई मान लो कार्निवोर्स है तो कोई, तो वो कार्निवोर जिसको खाएगा वो फिर क्या काम करेगा कि वो भी तो अल्टीमेटली प्लांट पे डिपेंड होगा। Have you wonder where plants get their food, तो कहाँ से पौधे फूड बनाते हैं? तो ये अपना फूड को क्या करते हैं, प्रिपेयर करते हैं। यहाँ क्या लिखोगे, ये प्रिपेयर कर लें। Green plants in fact have make rather than synthesis food, they need all other organism depend upon their needs. ये कह रहा है कि ग्रीन प्लांट जो होते हैं, अब ये जो सन है, सन की रेडिएशन आ रही है, ये जो सबसे पहला तो ये है ह्यूमन यहाँ पे है या अदर एनिमल्स हैं, एनिमल्स हैं, तो इनको भी फूड चाहिए, इनको भी फूड चाहिए, इनको भी फूड चाहिए, इनको भी फूड चाहिए। तो सबसे पहले तो ये फोटोसिंथेसिस करके अपने लिए फूड बनाएगा। कौन? प्लांट। प्लांट्स क्या करेगा, अपने लिए प्रिपेयर करेगा। लेकिन ये इतना दयालु होता है बेचारा कि अपने लिए तो प्रिपेयर करता है, साथ साथ कुछ स्टोर करके रखता है और कुछ उसका इस्तेमाल करते हैं। जो एनिमल्स होते हैं इसको ईट कर जाते हैं, इसको ईट कर जाएंगे। तो ये बना बनाया भोजन कौन बनाया था, ये बनाया था प्लांट, और उसको ईट कर गए। तो ऐसा जो शुरू करता है बनाना, जो फूड भोजन को बनाता है, उसको कहते हैं ऑटोट्रॉफिक। कैसे ऑर्गेनिज्म? Autotrophic organisms.
और जो ईट करता है उसको उसको कहते हैं हेटेरोट्रॉपिक ऑर्गेनिज्म। तो हम लोग बच्चों क्या हो गए, हम लोग क्या है, हेटेरोट्रॉपिक ऑर्गेनिज्म है। एनिमल्स जो होंगे वो सब क्या है, हेटेरोट्रॉपिक ऑर्गेनिज्म है। The green plants make rather than synthesize food there through photosynthesis, यही इसी की प्रोसेस की वजह से जो फूड बनता है, एंड देयरफॉर कॉल्ड ऑटोट्रॉफ्स। देखो यही बात आ गई। You have already learn the autotroph nutrition in the found only in plants and all other organism that depend on green plants for plants for food and are heterotroph. वो भी बात समझ में आ गई। Green plants carry out photosynthesis a physico chemical process. क्यों? फिजिक्स मतलब किसकी लाइट की इन्वॉल्वमेंट है, किसकी सिंथेसिस के लिए, लाइट के लिए। Light energy drive the synthesis of organic compound के लिए। Ultimately all living forms on earth depend upon the sunlight for energy. Energy के लिए अल्टीमेटली तो हुआ ना, जैसे सनलाइट आया यहाँ पे, फोटोसिंथेसिस किया, फूड बना, फूड का फिर ऑक्सीडेशन होगा O2 के प्रेजेंस में, और फिर क्या होगा, क्या रिलीज होगा, एनर्जी। तो अल्टीमेटली तो यही प्रोसेस हुई ना, फोटोसिंथेसिस तो हुई, अल्टीमेटली फोटोसिंथेसिस ही तो हुई एनर्जी के लिए। The use of energy from sunlight by plant doing photosynthesis is the basis of life on earth. Photosynthesis is important due to two reason. दो रीजन, पहला primary source of food on earth और दूसरा क्या है, release oxygen atmosphere green plant. Have you ever wondered thought that what would happen if there were no oxygen to breathe? अगर ऑक्सीजन ब्रीथ करने को ना हो तो क्या लाइफ पॉसिबल नहीं है, और दूसरा अगर ऑक्सीजन ना हो तो फिर क्या क्या प्रॉब्लम होगी, एयर प्रेशर कम हो जाएगा और डिफरेंट जो पढ़े थे हम लोग। This chapter focus on the structure of photosynthetic machinery. क्या क्या ऐसा सिस्टम होता है प्लांट के अंदर, जैसे यहाँ पे कौन सी की जो फोटोसिंथेसिस को करता है उसको हम पढ़ेंगे, और कैसे लाइट एनर्जी का कन्वर्जन होता है किसमें, केमिकल एनर्जी में, ये हम लोग इसमें पढ़ेंगे। आगे पढ़ते हैं, व्हाट डू वी नो, हम लोग क्या जानते हैं। तो हम लोग ये जानते हैं फोटोसिंथेसिस के बारे में कि देखो क्या होता है, पौधों में कुछ एक प्रोसेस होता है जिसको कहते हैं प्रकाश संश्लेषण। प्रकाश संश्लेषण में कुछ चीज़ें ज़रूरी होती हैं, जैसे क्या क्या हो, कुछ चीज़ें क्या पिगमेंट चाहिए, और बहुत लोग तो एकदम डायरेक्टली बताते हैं कि क्या भाई क्लोरोफिल के प्रेजेंस में कहते हैं, तो क्लोरोफिल पिगमेंट हो जाएगा, और कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए, और क्या चाहिए, लाइट चाहिए। हम इतना जानते हैं कि इत-, कोई भी बेसिक जो वो जानता होगा ये बेसिक फॉर्म को कि तीन चीज़ें ज़रूरत होती है, और वो सब चीज़ बनती है कहाँ, पत्ती में। तो इसलिए पत्ती को क्या कहते हैं, प्लांट का किचन कहते हैं, जहाँ पे सारा जो मिनिमम रिक्वायरमेंट है ये चाहिए होता है। उसके अलावा जो वाटर होता है वो नीचे से ऊपर की तरफ आता है। वो किचन क्या होता है, जहाँ पे भो-, भोजन बनता है, तो वहाँ पे सारे इंग्रेडिएंट रखे रहते हैं ना, तो ये, ये आ गया, ये आ गया, ये आ गया, ये आ गया। इनमें एनर्जी का सोर्स कौन है, तो ये है लाइट के किस किसका सोर्स है, एनर्जी का। तो अगर जैसे हम ये बताएं कि जो फोटोसिंथेसिस है ये फूड बना रहा है, फूड से फिर क्या एनर्जी बन रहा है, तो अल्टीमेट सोर्स ऑफ एनर्जी कौन होगा, तो ultimate source of energy sun है। ये अगर पूछा जाए कि बताओ इस संसार में अल्टीमेट सोर्स ऑफ एनर्जी किसे कहेंगे, तो कहेंगे सन को, है सूर्य को, क्योंकि वही शुरुआत करता है एनर्जी का, वही उसी से चेंजेस होते जाते हैं केमिकल एनर्जी में, लाइट एनर्जी कन्वर्ट हो जाता है केमिकल एनर्जी में।
पिगमेंट चाहिए, CO2 चाहिए, लाइट चाहिए और उधर से क्या चाहिए, वाटर चाहिए। तो अब इतना तो बेसिक हम लोग जा-, जानते ही हैं कि हाँ ये ये चीज़ें चाहिए, ग्रीन पिगमेंट चाहिए, लाइट चाहिए, CO2 चाहिए फोटोसिंथेसिस के लिए। अब ये चे-, टेस्ट करना है कि हमको कि ये, अ, कोई पूछे कि बताओ कि अगर कहीं आया एग्जाम में कि बताओ लाइट जो है वो चाहिए फोटोसिंथेसिस के लिए, कुछ ऐसे एक्सपेरिमेंट करके बताओ कि लाइट चाहिए जिससे हम ये कंफर्म हो जाएं कि लाइट चाहिए ही चाहिए। दूसरा है कि कुछ ऐसा एक्सपेरिमेंट करके, सिंपल सा एक्सपेरिमेंट करके बताइए कि CO2 चाहिए फोटोसिंथेसिस के लिए। पिगमेंट की तो बात ही है क्योंकि क्लोरोफिल है, Chromatography से सेपरेट करते हैं तो पिगमेंट मिल जाता है। तो हमको दो एक्सपेरिमेंट दिखाने हैं कि CO2 is essential for photosynthesis, दूसरा है लाइट is essential. Essential या कह सकते हो कि, अ, फोटो ऑटोट्रॉप के लिए light is necessary for photosynthesis. तो ये दो एक्सपेरिमेंट करने हैं, पहला और दूसरा। तो प-, हम लोग सबसे पहले किसके लिए कर लेते हैं, लाइट के वाले के लिए। लाइट के लिए, लाइट जरूरी है फोटोसिंथेसिस के लिए, ये कैसे हम इसको प्रूव करेंगे। अब उसको प्रूव करने से पहले हम एक, अ, कुछ चीज़ें जान जाते हैं, वो क्या क्या है। देखो एक, एक लीफ होती है वेरिएटेड लीफ। क्या होता है, वेरिएटेड लीफ। तो यही होता है, देखो जैसे ऐसे आधा कुछ दूसरे कलर का, आधा दूसरे कलर का, उसको क्या कहते हैं, वेरिएटेड लीफ। जैसे ऑर्नामेंटेशन के लिए अच्छे से यूज होता है, गार्डन वगैरह हम पार्क उर्क में देखा होगा, इसको कहते हैं वेरिएटेड लीफ। ये जो होता है देखो इसमें डिफरेंट शेड्स ऑफ कलर है ना, तो यहाँ पे ज़्यादा क्लोरोफिल पाया जाएगा, डार्क डीप ग्रीन है, डीप ग्रीन है तो इसका ये मतलब हुआ कि यहाँ पे ज़्यादा क्लोरोफिल होगा। वाइट वाला जहाँ वहाँ पे थोड़ा सा कम होगा इसके कंपेयर में। तो इस तरह से डिफरेंट शेड्स अपीयर हो रहे हैं। ऐसा इसलिए हो रहा है कि पिगमेंट्स के कंपोजिशन जो है वो वेरी कर रहे हैं। ज़रूरी नहीं कि यहाँ पे क्लो-, अ, क्लोरोफिल ही ज़्यादा है, हो सकता है कोई दूसरा पिगमेंट इसको मास्क कर लिया हो। तो ये डिपेंड करता है, जो कलर होता है वो किसके डिपेंड करता है, वो पिगमेंट के कंपोजिशन पे करता है। तो वेरीगेटेड लीफ हो गया। और दूसरा एक है कि हमको एक बहुत बेसिक सा एक्सपेरिमेंट पढ़े थे हम लोग, आयोडीन का टेस्ट। आयोडीन टेस्ट क्या होता है कि आयोडीन सोल्यूशन जो होता है टेस्ट करता है किसका, स्टार्च का। एक्चुअल क्या होता है, जब प्लांट जब फोटोसिंथेसिस करता है, सन की रेडिएशन जब आती है तो वो बनाता है ग्लूकोज, शुगर बनाता है। तो ग्लूकोज जो होता है अल्टीमेटली ग्लूकोज जो होता है फॉर्म होता है, फिर ये चेंज होता है किसमें, सुक्रोज में। सुक्रोज ट्रांसपोर्टेबल फॉर्म है, सुक्रोज कौन सा फॉर्म है, transportable, transportable form of sugar. उसके बाद स्टोरेबल फॉर्म में चला जाता है, वो क-, क्या होता है, वो स्टार्च होता है। तो सु-, photosynthetic product glucose, transportable form sucrose, storable form starch. तो स्टार्च जो होता है ये स्टोरेबल फॉर्म होता है। तो फोटोसिंथेसिस का ए, जो देखा जाए कि लास्टली किस में स्टोर हो जाता है, किस फॉर्म में, तो स्टार्च के फॉर्म में। इसी को हमको टेस्ट करना है। तो जिस सैंपल हमको, हम, हमने आपको दो सैंपल दे दिए, सैंपल वन और सैंपल टू।
सैंपल वन दे दिया और सैंपल टू दे दिया। इसमें पूछा और इसमें कुछ केमिकल दे दिए, इसमें कुछ केमिकल दे दिए, पूछा कि कौन सा इसमें किसमें स्टार्च है किसमें नहीं है। तो हम एक टेस्ट करते हैं आयोडीन टेस्ट। आयोडीन सोल्यूशन लेंगे, इसमें डाल देंगे आयोडीन सोल्यूशन, इसमें डाल देंगे, देखेंगे कि कलर चेंज हो रहा है कि नहीं। अगर ये पॉजिटिव तब होगा जब ये क्या हो जाएगा, पॉजिटिव टेस्ट, जब ये क्या होगा ब्लू या पर्पल कलर का हो जाएगा। अगर ये निगेटिव टेस्ट कब होगा, जब ये किस उसी कलर का रहा, कलर चेंज नहीं होगा, ब्राउन या येलो कलर का रह जाएगा। तो यही है आयोडीन टेस्ट। अगर हमको आयोडीन टेस्ट करना, स्टार्च का टेस्ट करना है कि स्टार्च है कि नहीं, तो हम क्या काम करेंगे, अगर निगेटिव टेस्ट आएगा तो इस तरह का होगा, पियरिंग होगा, पॉजिटिव आएगा तो इस तरह का होगा। तो ये हो गया। तो अगर हमको फोटोसिंथेसिस चेक करनी है कि हाँ हो रही है कि नहीं हो रही है, तो हम क्या काम करें, हम क्या काम करें, कुछ पत्तियाँ ले लें और उसमें जैसे प्लांट ले लें, और जैसे ये प्लांट ले लिए, अब यहाँ पे क्या है, सनलाइट रेडिएशन आ रही है, ग्लूकोज बन रहा है, ग्लूकोज फिर स्टोर होगा किस फॉर्म में, स्टार्च के। अब मान लो आधा जो पत्ती है, आधे पत्ती को हम किसी ब्लैक पेपर से ढक दें, किससे ढक दें, ब्लैक पेपर से ढक दें, काले पेपर से ढक दे। जब काले पेपर से ढक दिए, मान लो इसको ढक दिए ब्लैक पेपर से एकदम, मतलब इसमें लाइट सारा एब्जॉर्ब कर ले, कुछ जाने ही नहीं दे और कोई मतलब नहीं है इसका, यहाँ पे लाइट ही ना पहुँचे, इस तरह का हो गया। और ये एक्सपोज रीजन है, तो इसको, इसको हम क्या करते हैं, एक्सपोज कर दें। तो जब रेडिएशन आ रही है तो ये आएगी, इस पर पड़ेगी, इस पर नहीं पड़ पाएगी, इस पर क्योंकि ये, ये तो ब्लैक है, वहाँ तक पहुँच ही नहीं पा रही है। तो कुछ देर बाद, देर बाद देखोगे सेक्शन ए और सेक्शन बी में, सेक्शन बी वाले में तुम्हें फोटोसिंथेसिस होगी और वहाँ पे किसका सिंथेसिस होने लगा, स्टार्च बढ़ जाएगा कंटेंट। यहाँ पे स्टार्च या तो ना होगा, नहीं होगा, या तो फिर बहुत लो कम अमाउंट में होगा। तो इस तरह से क्या होगा, इस हम दोनों को अब टेस्ट करेंगे ए और बी को, तो बी वाले में तो स्टार्च बहुत ज़्यादा है, तो ये देगा तुम्हारा पॉजिटिव टेस्ट। तो इसको हम इस एकदम सिंपल सा एक्सपेरिमेंट है, एक्सपोज करते हैं रेडिएशन या लाइट में किसी में और देख लेते हैं कि हाँ उसमें फोटोसिंथेसिस हो रही कि नहीं हो रही है। तो ये एक सिंपल सा था जिसमें हम ये बता सकते हैं कि लाइट is necessary, यहाँ लाइट नहीं दे रहे हैं वाले में तो स्टार्च नहीं बन रहा था, स्टार्च निगेटिव टेस्ट आ रहा था, और अगर स्टार्च यहाँ पे लाइट दे रहे थे तो पॉजिटिव। तो ये सिंपल सा एक्सपेरिमेंट था जिसमें हम ये बता सकते हैं कि क्या होता है, कि कैसे स्टार्च पॉजिटिव होगा, कैसे नहीं होगा। फिर इसके बाद आता है दूसरा है कि तुम्हारा सी ओ टू वाला, जैसे यू में experiment starch formation variegated leaf, वही समझ रहे हो ना, वेरीगेटेड लीफ का कलर डिफरेंट कलर के, leaf that was partially covered with the black paper expose to light on testing test presence of starch in the clear photosynthesis occur only in the green parts of leaf in presence of light. इससे दो बातें क्लियर हुई, एक तो पहले ग्रीन पार्ट्स में होता है और दूसरा क्या किसके प्रेजेंस में होता है, ग्रीन लाइट के प्रेजेंस में होता है, है ना। तो ये दो चीज़ें क्लियर हो गई इससे कि पत्तियां हरी थी तो ग्रीन पार्ट्स में हुई और प्रेजेंस ऑफ लाइट। अगर यही चीज़ें हम जो है स्टार्च का टेस्ट करें किसी रूट वाले सेल में तो ग्रीन पार्ट तो है नहीं, तो ये, ये फोटो स्टार्च का निगेटिव ही आएगा क्योंकि वहाँ तो होगा ही नहीं। अब आगे बढ़ते हैं। अब अगला जो एक्सपेरिमेंट था वो किसका हमको करना है, अनदर एक्सपेरिमेंट करना है किसके लिए, वो सी ओ टू के लिए। तो हम इसको कहते हैं हाफ लीफ एक्सपेरिमेंट। इसको क्या कहते हैं, हाफ लीफ एक्सपेरिमेंट। इसमें हम क्या करते हैं, जो पत्ती है इसको आधा जो है एक एक बीकर में या कह लो इस तरह का एक फ्लास्क बना लें, इस फ्लास्क में रख देते हैं आधा आधा, और यहाँ पे कॉटन रख देते हैं। क्या रख देते हैं? कॉटन। कॉटन को हम गीला कर देते हैं किससे? KOH से, K O H potassium hydroxide solution से, और के cotton soaked with soaked with K O H solution से। KOH की खास बात ये होती है कि ये सी ओ टू को एब्जॉर्ब कर लेता है, सी ओ टू को पास आने नहीं देता। मान लो अगर KOH इधर है और कोई दूसरा कंपाउंड एक्स है तो ये तेज़ी से KOH इसको एब्जॉर्ब कर लेगा, एक्स के पास नहीं जाने देगा। जैसे ही यहाँ हुआ ये अब सन के रेडिएशन में दोनों को रखा, इसको भी लाइट मिल रही, इसको भी लाइट मिल रही, तो हम प्रीवियस एक्सपेरिमेंट से तो हमको क्लियर हो गया कि लाइट कंपलसरी है, तो लाइट तो हम तो दे ही दिए, यहाँ भी लाइट दे दी है, लाइट मिल रही तो फोटोसिंथेसिस होगी होगी। लेकिन यहाँ वाले को एक्सपोज कर दिया तो यहाँ पे सी ओ टू मिल रही है, यहाँ पे भी सी ओ टू मिल रही है, लेकिन जैसे ये सी ओ टू जा रहा था इधर एब्जॉर्ब करने, ये रोक ले रहा था। कौन? कॉटन जो था सोक्ड था KOH से, ये इसको पकड़ ले रहा था, इसके साथ रिएक्ट करके कंपाउंड बना ले रहा था। अब सी ओ टू जो है इसको नहीं मिल रहा है, यहाँ पे सी ओ टू मिल लीफ, हाफ लीफ को सी ओ टू नहीं मिल रहा है। फिर कुछ देर बाद जब देखोगे तो इधर वाले में सी ओ टू, सी ओ टू भी मिल रहा है, लाइट भी मिल रहा है, तो स्टार्च पॉजिटिव होगा यहाँ पे, या मतलब आयोडीन का जो टेस्ट होगा वो क्या होगा, पॉजिटिव आएगा, और यहाँ पे आयोडीन का टेस्ट निगेटिव है, क्योंकि लाइट ही नहीं जरूरी है, सी ओ टू भी देना है। सी ओ टू जो दे रहे थे वो KOH पकड़ के रख ले रहा था एब्जॉर्ब करके। तो कुल मिला जुला के हमको ये समझ में आया कि दो बातें बहुत इंपॉर्टेंट है फोटोसिंथेसिस के लिए। एक तो था क्या, लाइट इज नेसेसरी, दूसरा क्या है, सी ओ टू is necessary. तो यही वाला है, while half expose to air setup then placed in light some time, one testing presence of starch later two part of leaf, you must found that the exposed part leaf trap positive starch test है और दूसरा जो होगा निगेटिव होगा। This so CO two require in photosynthesis, ये कंफर्म करता है कि सी ओ टू की जरूरत होती है। Can you explain this conclusion could be draw, तो इससे क्या हम कंक्लूजन ड्रा कर सकते हैं? तो तीन बातें हमको समझ में आई पूरी इससे कि ग्रीन पार्ट होना चाहिए, दूसरा क्या होना चाहिए ग्रीन पार्ट के अलावा, दूसरा ये होना चाहिए कि लाइट की ज़रूरत होनी चाहिए, तीसरा क्या होना चाहिए, सी ओ टू की ज़रूरत है। ये तीन बातें हमने अभी तक जो पढ़ा है बेसिक चीज़ों से कंक्लूड कर लिया। अब आते हैं अर्ली एक्सपेरिमेंट। शुरू शुरू में क्या होता था, कैसे एक्सपेरिमेंट किए गए, तो इसके लिए एक साइंटिस्ट है जोसेफ प्रिस्टले। प्रिस्टले वही प्रिस्टले थे जिन्होंने ऑक्सीजन खोजा था, ऑक्सीजन की खोज की थी। अब हम इनके बारे में पढ़ते हैं कि अर्ली में उन्होंने कैसे एक्सपेरिमेंट कैसे कैसे किए थे। अर्ली में उन्होंने एक्सपेरिमेंट क्या किए थे कि सबसे पहले इन्होंने ये कहा था कि डिफरेंट सेटअप लिया था, एक बेलजार जैसा लिया था, उसमें क्या किया इन्होंने कि एक जो है मोमबत्ती को जलाया और ये माइस को रखा। कुछ देर बाद इन्होंने ये देखा कि जान, जाहिर सी बात है कि किसी भी चीज़ को जलने के लिए किसकी ज़रूरत होती है, ऑक्सीजन की। तो जब ये रखे इसको तो उस समय तो ऑक्सीजन था, ये कंज्यूम हो गया इसमें, और बढ़ती गई किसकी मात्रा, सी ओ टू को या कार्बन मोनोऑक्साइड के। ये भी जो था, जो इसमें ऑक्सीजन था ये यूज कर लिया ओ टू, और रिलीज क्या किया, सी ओ टू। धीमे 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 किसकी कंसंट्रेशन बढ़ती गई, सी ओ टू को या कार्बन मोनोऑक्साइड या कार्बन डाइऑक्साइड, ये दोनों बढ़ती गई। फिर क्या होगा, ऑक्सीजन की कमी खत्म हो गया, ये जो जल रहा था बुझ गया, और ये भी क्या सफोकेटेड होकर मर जाएगा, या तो फिर क्या हो जाएगा, बेहोश हो जाएगा, ज़्यादा देर तक हो जाएगा तो मर जाएगा। तो इसको मार दिया इन्होंने। तो इस, इसमें हमने ये देखा कि ये तो बड़ा गड़बड़ है कि भाई अगर हम इसको जैसे अगर एक ही जगह पे मोमबत्ती और इनको एक किसी में ढक दे रहे हैं तो ये दोनों गड़बड़ हो जा रहे हैं। अगला एक्सपेरिमेंट में उन्होंने ये कहा कि प्रिस्टले ने क्या किया कि एक इंट्रोड्यूस किया मिंट का पौधा, किसका, पेपरमिंट जो होता है मिंट का पौधा इंट्रोड्यूस किया। अब देखो जो हो रहा होगा प्रोसेस यहाँ पे क्या होगा, ये फॉसिल, ये जो फ्यूल है ये जल रहा है तो सी ओ टू रिलीज करेगा या कार्बन मोनोऑक्साइड रिलीज करेगा। दूसरा ये भी क्या करेगा, कार्बन डाइऑक्साइड। और प्लांट क्या करता है, सी ओ टू को फिक्स करता है फोटोसिंथेसिस के लिए, फूड बनाता है, और रिलीज क्या करता है, ऑक्सीजन, अभी पढ़े थे, तो ऑक्सीजन इसको मिला, ऑक्सीजन बर्निंग के लिए मिला। तो ये क्या होगा, इस प्लांट की वजह से ये A and B and C, A और बी सर्वाइव कर गए। पिछले कंक्लूजन ये निकालें कि देखो ये जो है पौधा, ये, ये जो था मोमबत्ती है, जो कैंडल है ये, और ये जो माइस है, ये दोनों कहीं ना कहीं इस एटमॉस्फेयर को क्या कर रहा था, इम्प्योर कर रहे थे, इम्प्योर कर रहे थे या इसको दूषित कर रहे थे एक तरह से। जब हम मिंट का पौधा लगाएं, जो प्लांट है ये प्यूरिफाई कर रहा था, तो plant are the purifier of air. तो इन्होंने ये कंक्लूजन निकाला। इनको ये अभी कुछ नहीं, बहुत ज़्यादा डिटेल नहीं पता है कि कैसे क्लोरोप्लास्ट, कैसे स्टोमा ग्रेना, ये सब नहीं। इन्होंने ये कहा कि ये जो होता है कहीं ना कहीं मिंट का पौधा अगर लगा देंगे तो वहाँ बड़ा ही इंटरेस्टिंग बात हो जाती है, ये दोनों सर्वाइव कर जाएंगे और साथ साथ ये तो है ही सर्वाइव कर रहा है। फिर इसके बाद ये सारी जो प्रोसेस थी ये किसके में किए थे, लाइट के प्रेजेंस में। किसके प्रेजेंस में, लाइट के प्रेजेंस में। फिर इसके बाद एक साइंटिस्ट आए जो, जिनका नाम था इंजन हॉज। क्या नाम था, इंजन हॉज। इंजन हॉज ने क्या काम किया, इसी सेटअप को, सेम सेटअप को लाइट में भी किया और डार्क में भी किया। तो जानते ही हो डार्क में करोगे तो फोटोसिंथेसिस होगा ही नहीं, तो तब भी ये तीनों रहने के बावजूद भी क्या हो रहा है कि ये जो होगा ये इसी तरह का स्टेप हो जाएगा, मतलब ये इस तरह का कि ये बुझ जाएगा, ये मुरझा जाएगा। तो उन्होंने क्या बताया कि light is essential. Ingen Hodge ने क्या बताया, इसेंशियलिटी ऑफ लाइट। तो उनके अब धीमे धीमे इसकी लाइन्स हम क्लियर करते हैं।
Development understanding photosynthesis, Joseph Priestley in 1770 perform series of experiment that reveal the essential role of air in growth of green plant. ये ब-, ये बताया कि एयर का रोल होता है भाई ग्रो-, ग्रोथ करने के लिए प्लांट के लिए। उनको ये नहीं पता कि कौन कौन सा था क्या। फिर फाइनली क्या उन्होंने डिस्कवरी किया ऑक्सीजन का उन-, 1774 में। फिर उसके बाद Priestley observe the candle burning close ले, वही बेलजार में वही कह रहे थे कि जल्दी ही वो दोनों सफोकेटेड होके मर जाते हैं और, अ, वो बत्ती बुझ जाती है, उसमें लाइट बुझ जाती है। He concluded that burning candle are an animal breathe air but somehow damage the air. किसी तरह इन दोनों, ये जो दोनों हैं ये डैमेज कर देते हैं एयर को। But when he placed mint plant in the same bell jar that mouse stay alive, the candle continue to burn. और ये क्या कर रहा है, ये जलने लगा। Priestley hypothesis as follow, plant restore, यही बस लाइन इनकी याद रखना है। प्रिस्टले क्या कहते तो प्रिस्टले ये कहते कि प्लांट, ये जो मिंट का पौधा है ये रिस्टोर कर रहा है, जो भी इम्प्योरिटी हो गई है इसमें, जो पहले प्योर था अब इम्प्योर हो गया है, रिस्टोर करता है air whatever breathing animal, चाहे वो एनिमल के ब्रीदिंग से आ रहा हो या चाहे बर्निंग ऑफ कैंडल से आ रहा है। तो रिस्टोर करने का काम कौन करता है एयर को, तो ये करता है, या एयर को प्योरीफाई करने का। Can you imagine how Priestley would conduct the experiment using candle और प्लांट, कैसे किया होगा, तो बेलजार रख के और क्या कर उल्टा करके उसको क्या रख दिया होगा। इंटरेस्टिंग ये बात है कि बीच में लाइट बुझ गई, उसको जलाना है कैंडल को, तो और भी कितने तरीके हो सकते हैं। Remember he would needle rekindle, मतलब फिर से जलाने के लिए candle test whether burn after a few days, कुछ दिन बाद। How many different way, तो, तो इसको क्या कर, इलेक्ट्रिकल स्पार्क से हम क्या करते हैं, इसको जला सकते हैं। दूसरा क्या कर सकते हैं, जो वो आता है ना एक लेंस आता है, लेंस, लेंस की वजह से मदद से हम क्या करते हैं, इसको जला सकते हैं। Using a similar setup what जो प्रिस्टले ने यूज किया था, वो उन्होंने एक जॉन इंजन हॉल 1730 1799 में show that the sunlight is essential in to plant process that somehow purify the air fall by burning candle और ब्रीदिंग एनिमल। वो वही बात बताया, बस इन्होंने ये कहा कि तो ये देखो पहला एक्सपेरिमेंट था, ये दूसरा, जो अगर साइंटिस्ट का नाम पूछे तो पहला हो गया, दूसरा हो गया। इन्होंने इंजन हॉज ने क्या किया, इंजन हॉज ने बताया कि लाइट is essential, light बहुत ज़रूरी है और sunlight. Ingenhousz experiment and aquatic plant, उन्होंने ये भी बताया कि जैसे ये एक पौधा था, ये एक प्लांट था मान लो यहीं पे, और ये उल्टा बीकर जो है इसमें लगा दिए, उल्टा बीकर लगा दिए, और ये प्लांट था इसको वाटर में रख दिए। अब एक जगह क्या हुआ, लाइट की, लाइट को सप्लाई किया एक बार, और एक बार क्या किया, डार्क में रखा। जब इन्होंने लाइट में रखा तो लाइट में ये देख रहे हैं कि यहाँ पे कुछ गैसेज रिलीज हो रही है बबल्स के फॉर्म में। बबल्स के फॉर्म में क्या हो गया, बहुत सी गैसेज रिलीज हो रही है।
यहाँ बबल्स के फॉर्म में बहुत से गैसेज रिलीज हो रही है। और ये बहुत इंटरेस्टिंग फिनोमिना होता है, ये देख आप कर सकते हो। किसी पौधे को लो, एक बीकर लो और उसमें पानी भर दो और उसको लाइट में रख दो, कम से कम पंद्रह बीस मिनट या आधे घंटे बाद तुम्हें देखेगा ऐसे बबल्स बहुत तेज़ी तेज़ी से या बबल ऐसे ऐसे बन के निकलने लगेंगे। तो ये एक्चुअली ये सोचे कि ये, ये बबल्स बन रहे हैं किसके केवल प्रेजेंस में, लाइट में, डार्क में नहीं। तो इसका मतलब लाइट ही ज़रूरी है ऑक्सीजन इवोल्यूशन के लिए। तो ये बबल्स बाद में पता चला कि ये क्या है, ये चूँकि ऑक्सीजन का बबल्स है, तो ऑक्सीजन इवॉल्व करता है किसकी प्रेजेंस में, लाइट के प्रेजेंस में। कितना सिंपल सिंपल एक्सपेरिमेंट किए हैं कि हमको चेक, उसको चेक करने के लिए कैसे वो ऑक्सीजन इवॉल्व करता है। तो सिमिलर जो प्रिस्टले, वो प्रिस्टले किए थे उस एक्सपेरिमेंट को किया, उसके बाद क्या किया, ऑक्सीजन इवोल्यूशन का देखा। तो यहाँ पे क्या पौधा ले सकते हो, हाइड्रिला का पौधा ले, कोई भी एक्वेटिक पौधा ले लो या फिर कुछ ऐसा ले लो जिसमें फोटोसिंथेसिस हो सकता है वो वाटर में। Some small bubble were found around the green plant while in the dark they did not. Dark में ये नहीं होगा। लेटर आइडेंटिफाई बबल्स वर, बाद में इसको आइडेंटिफाई किया गया क्या ये ऑक्सीजन बबल्स हैं, ऑक्सीजन के बबल्स हैं। Hence showed the only green parts of plant could release oxygen. तो इससे ये कंफर्म हुआ कि ग्रीन पार्ट्स ऑफ प्लांट, देखो अभी तक क्या क्या सम, समझ में आया हम लोग को। सबसे पहले क्या था, सी ओ टू कंपलसरी है, लाइट कंपलसरी है, फिर green part of plants compulsory है, और जो ओ टू रिलीज होता है वो किससे होता है, ग्रीन पार्ट ऑफ प्लांट से होता है। ये चार बातें समझ में आई। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला जो है, it was not until about, ये जूलियस सैक थे प्रोवाइड। ये सब देखो पुराने साइंटिस्ट थे, इनके पास बहुत अच्छा बायोकेमिकल टेक्निक्स नहीं थी पहचानने के लिए, लेकिन इतनी सही सही बातें इन्होंने बताया जो आज के डेट में एकदम एग्जैक्ट उसको कहते हैं, जो मैच करती हैं। तो उसका अगर हम देखा जाए कि क्या इन्होंने बताया था, तो इन, इनकी जो फाइंडिंग जानोगे तो बड़े आ, मतलब इंटरेस्टिंग फाइंडिंग है इनकी। ये कहें कि one such event that produce production of glucose when plant grow. जब प्लांट ग्रो करता है तो ग्लूकोज प्रोड्यूस करता है। Glucose is usually store as starch, ये तो हम जानते ही हैं। His later study show that green substances in plant, जिसको आज हम लोग क्या, इन्होंने कहा कि कुछ ग्रीन पार्ट होते हैं, ग्रीन सब्सटेंस होते हैं। इन्होंने कहा कि प्लांट में जैसे पत्तियां होती है, ये ग्रीन पार्ट है, ये ये ग्रीन पार्ट है, ग्रीन पार्ट में इसी में कुछ सब्सटेंस होता है जो ग्रीन कलर का होता है। उस ग्रीन कलर का सब्सटेंस उस समय नहीं पता था, लेकिन अब हम जानते हैं उसको क्या कहते हैं, क्लोरोफिल, वो पिगमेंट था actually. Is located in special body, और कहा कि ये जो पिगमेंट है, जो सब्सटेंस है, जो एक स्ट्रक्चर में होता है, जिसको आज हम क्या कहते हैं, क्लोरोप्लास्ट। देखो ये ना ही क्लोरोफिल का जानते थे, ना ही क्लोरोप्लास्ट के बारे में जानते थे, लेकिन ये कहते हैं कि जब प्लांट ग्रो करता है तो ग्लूकोज की प्रोडक्शन करता है, और जब ग्लूकोज का प्रोडक्शन करता है तो फिर क्या होता है कि so that the green substance है chlorophyll as we know, आज के डेट में वो जिस स्पेशल बॉडी में होता है उसको हम क्या कहते हैं, क्लोरोप्लास्ट।
Within the plant cell he found that the green parts of plant where glucose is made, जहाँ पे ग्लूकोज बनता है, and that glucose is usually stored as starch. तो इन्होंने बताया कि इसी में ग्लूकोज बनता है। अभी तक देखो हम लोग क्या पढ़ रहे थे, सी ओ टू जरूरी है, लाइट जरूरी है, और तीसरा क्या बनता है, ऑक्सीजन इवाल्व होता है, ग्रीन पार्ट जरूरी है। और इसके आगे वाली फाइंडिंग थी कि हम लोग अब जानते हैं कि ग्लूकोज बनता है और स्टोर होता है किसमें, स्टार्च में। ये किसने बताया था, वान सैच ने, ठीक है। अगला स्टेप है now consider interesting experiment by Engelmann. ये ही बड़ा बहुत ही इंटरेस्टिंग साइंटिस्ट थे इंगलमैन ने। ये दो ऑर्गेनिज्म का इस्तेमाल किए, एक तो क्या किए, एक एल्गी का इस्तेमाल किए, और दूसरा क्या काम किए, ग्रीन एल्गी का इस्तेमाल किया, और दूसरा इन्होंने काम किया कि कुछ बैक्टीरिया का इस्तेमाल किया, जो एरोबिक बैक्टीरिया का, कि इस एक्सपेरिमेंट को समझने के लिए। तो इस एक्सपेरिमेंट को समझने के लिए हम लोग क्या करते हैं, एक बुक है तेज एंड जिगर, उससे हम लोग एक मटेरियल है ये, उससे हम समझते हैं क्या करते हैं। देखो सन की रेडिएशन आई, सन की रेडिएशन तो बहुत, इसमें तो हमको पता ही नहीं चलता कि किस कलर के, कोई लाल दिख रहा है, कोई ऐसा तो ऐसा तो होता ही नहीं है। तो उसको हम प्रिज्म से पास करते हैं तो हमारे पास एक रेडिएशन की रेंज आती है जिसको हम क्या, क्या कहते हैं, बिबग्योर, बिबग्योर कहते हैं। तो बिबग्योर वायलेट, इंडिगो, ब्लू और क्या है, ग्रीन, येलो, ऑरेंज, रेड, ये होता है। तो रेड सबसे लास्ट में, ये रेड हो गया और ये वायलेट हो गया। यहाँ से यहाँ तक एक रेंज है इसका, ये जो रेडिएशन है इसको हम देते हैं। तो हायर प्लांट में हम लोग यहाँ पढ़ रहे थे, लेकिन यहाँ पे इन्होंने एक यूज किया है ग्रीन एल्गी। ग्रीन एल्गी जो था, ग्रीन एल्गी, अब देखो एल्गी जो है अगर प्लूरल होगा तो क्या कहेंगे, जो एल्गी है ग्रीन एल्गी, यहाँ पे जो यूज किया था वो क्या था, वो क्लैडोफ्लोरा। क्या यूज किया, क्लैडोफोरा, क्लैडोफोरा का यूज किया यहाँ पे। तो ये देखा गया कि जो, और जैसे ही ये, ये कोई सस्पेंशन था, मान लो वाटर का सस्पेंशन था, यहाँ एल्गी, एल, ग्रीन एल्गी लिया, ग्रीन एल्गी में ये देखा गया कि ब्लू रीजन वाले में, किस रीजन वाले में, ब्लू रीजन वाले में ये यहाँ पे, और इस, इसी में एरोबिक बैक्टीरिया को छोड़ दिया गया। इसी सस्पेंशन में, सस्पेंशन में ग्रीन एल्गी लिया गया, उसी में एरोबिक बैक्टीरिया को छोड़ दिया गया। एरोबिक बैक्टीरिया को जरूरत किसकी पड़ेगी, ऑक्सीजन की। एरोबिक बैक्टीरिया किसकी जरूरत पड़ेगी, ऑक्सीजन की। ऑक्सीजन मिलता कहाँ है, तो फोटोसिंथेसिस से। फोटोसिंथेसिस कौन करेगा, हायर प्लांट, ग्रीन एल्गी हो गए, चाहे ब्लू ग्रीन एल्गी हो गया, चाहे बैक्टीरिया, चाहे ये सब जो होते हैं वो क्या करते हैं, फोटोसिंथेसिस करते हैं। फोटोसिंथेसिस करने के बाद क्या रिलीज करते हैं, वो ऑक्सीजन रिलीज करते हैं। तो देखो ये भी रिलीज कर रहा है ऑक्सीजन, ये भी रिलीज कर रहा है ऑक्सीजन, लेकिन यहाँ पे एक ये देखा जा रहा है कि जो बिबग्योर में किस रीजन पे सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन रिलीज कर रहा है, तो ये देखो यहाँ पे ये ब्लू रीजन में सबसे ज़्यादा कर रहा है, और ये यहाँ पे किस रीजन में, रेड में। तो जो बैक्टीरिया का सस्पेंशन है एरोबिक बैक्टीरिया का, उसको ऑक्सीजन चाहिए, तो जहाँ ऑक्सीजन ज़्यादा मिलेगा वहाँ पे वो ज़्यादा जाके चिपक जाएंगे बैक्टीरिया, वहाँ ज़्यादा मिलेगा। तो किस रीजन पे सबसे ज़्यादा जाएंगे, ब्लू रीजन पे बैक्टीरिया की एक्युमुलेशन ज़्यादा हो गया, और दूसरा किसमें, रेड रीजन पे। तो इससे हम लोग क्या कंक्लूड कर सकते हैं, कंक्लूड ये कर सकते हैं कि जो relative rate of oxygen evolution है वो मैक्सिमम हो रहा है किस वेवलेंथ पे, ब्लू और रेड में। इसी को हम कहते हैं Action spectra. क्या कहते हैं, Action spectra. Action spectra का मतलब ये होता है कि रिलेटिव रेट ऑफ फोटोसिंथेसिस किस वेवलेंथ पे सबसे ज़्यादा होती है, उसको हम मेजर कैसे करते हैं, तो ऑक्सीजन इवोल्यूशन के टर्म में। जैसे देखो यहाँ तक वायलेट ब्लू, ब्लू वाले में सबसे ज़्यादा बनी, रेड वाले में सबसे ज़्यादा बनी, इस वाले में सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन इवोल्यूशन हुआ, तो इसलिए Action spectra इसका मैक्सिमम आएगा, इसका भी मैक्सिमम आएगा। ब्लू और रेड रीजन पे Action spectra मैक्सिमम आएंगे। ऐसा क्यों होगा, तो ऐसा इसलिए होगा कि वहाँ पे जो होता है फोटोसिंथेसिस की रेट ज़्यादा होगी। तो Action spectra क्या होता है, तो Action spectra का relative rate of photosynthesis on a particular wavelength. तो ब्लू और रेड में रिलेटिव रेट ऑफ फोटोसिंथेसिस बहुत ज़्यादा होती है in the terms of oxygen evolution. किस टर्म में, ऑक्सीजन इवोल्यूशन में। तो यहाँ ऑक्सीजन ज़्यादा होगा, यहाँ ऑक्सीजन। तो सबसे पहला जो Action spectra ड्रा किया गया इसी एक्सपेरिमेंट से, एंगलमैन के एक्सपेरिमेंट से ड्रा किया गया था। तो अब इसको देखते हैं आगे, उसको Action Absorption spectra पढ़ेंगे डिटेल में हम लोग। यहाँ देखो Cladophora placed in suspension aerobic bacteria, the bacteria used to detect O2 evolution, he measure the accumulation of mainly blue and red region. इसी पे स्प्लिट स्पेक्ट्रम, स्प्लिट करेंगे स्पेक्ट्रम को, यहाँ पे प्रिज्म लगा के स्प्लिट कर देंगे। फर्स्ट एक्सपेरिमेंट वाज दस डिस्क्राइब, इस तरह से फर्स्ट डिस्क्राइब किया गया। अब देखो क्या क्या पढ़ लिए कि ग्लूकोज बन गया, स्टार्च भी बन गया। अब ये होगा कि रिएक्शन बताइए कैसा था, तो दो एक्सपेरिमेंट उधर पड़ा था, तीसरा यहाँ पड़ा, चौथा यहाँ पड़ा, अब पांचवा जो था यहाँ पे ये बता रहे हैं कि रिएक्शन, केमिकल रिएक्शन किस तरह से होगा। तो दो चीज़ें तो हम लोग समझ गए कि सी ओ टू चाहिए, वाटर भी चाहिए, लाइट भी चाहिए। तो हुआ कि फोटोसिंथेसिस का जो प्रोडक्ट होगा वो क्या होगा, C six H twelve O six होगा, कि इसका कुछ इस तरह से लिख दे सी एच टू ओ। तो पहले तो लोग यही लिखे सी एच टू ओ, लेकिन ऐसा था कि सी एच टू ओ के फार्मूले पे बहुत से ऐसे भी कंपाउंड हो जाते हैं जो शुगर के कैटेगरी में नहीं आते, जो शुगर की कैटेगरी में नहीं आते हैं। इसका ये मतलब हुआ कि बिना मतलब उसके भी ये क्या कर रहा है, सिंथेसिस कर रहा है। तो ये तो बड़ा गड़बड़ हो गया। तो इस तरह से ये जो ये रिएक्शन है इसको माना नहीं जाएगा। क्यों? क्योंकि ये जो होता है इस तरह के फार्मूले से कुछ ऐसे भी डिराइव कर सकते हैं जैसे सी एच टू ओ। तो ये तो बड़ा वो हो गया, जैसे कि अब मान लो सी एच टू ओ है ना, तो अगर मान लो यहाँ पे दो का गुणा कर दे तो C two H four O हो जाएगा, C two H four H four O, C H three C H two O H, तो कुछ इस तरह का, जैसे कुछ एल्कोहल एल्डिहाइड भी इससे डिराइव हो जाते हैं थे, तो इसलिए ये रिएक्शन नहीं सही है। बाद में हमको पता चला एक्चुअली वो कुछ नहीं होता है, वो क्या होता है, शुगर होता है, कार्बोहाइड्रेट के फॉर्म होते हैं, जिसको हम रिप्रेजेंट करते हैं ग्लूकोज सिक्स कार्बन का कंपाउंड। तो ये एकदम सक्सेस सही नहीं है क्योंकि इससे और भी कंपाउंड आ जाते हैं। उसके बाद एक साइंटिस्ट थे वान लीन। वान लीन क्या थे, बहुत इंटरेस्टिंग बात ये बताएं कि जो फोटोसिंथेसिस होती है उसमें जो ऑक्सीजन इवाल्व होता है फोटोसिंथेसिस में एच टू ओ से जो इवाल्व होता है वो होता है वो एच टू ओ से होता है। ये वान लीन ने बताया था कि जो फोटोसिंथेसिस में ऑक्सीजन इवोल्यूशन है तो वो किसका ऑक्सीजन होता है, ओ टू जो होता है किसका ऑक्सीजन होता है, वाटर से होता है। वाटर का ही जो ऑक्सीजन होता है वही इवाल्व होता है। तो अगर मान लो दो वाटर स्प्लिट करेंगे तो कितना ओ टू निकलेगा, एक ओ टू, क्योंकि देखो दो ऑक्सीजन यहाँ पे तो एक ही ओ टू निकलेगा। अगर हमको सिक्स जो फोटोसिंथेसिस का रिएक्शन होता है सिक्स ओ टू निकालना है तो सिक्स ओ टू निकालने के लिए हमको कितना चाहिए, ट्वेल्व एच टू ओ। समझ में आया, ट्वेल्व एच टू ओ चाहिए सिक्स ओ टू को निकालने के लिए। पूछा जाए कि फोटोसिंथेसिस में ऑक्सीजन का सोर्स क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड का जो ऑक्सी ऑक्साइड है वो ओ टू उससे होता है कि वाटर का होता है, तो कहोगे वाटर का। अब यहाँ ये किसी ने बताया कि बताइए अगर मान लो एच टू ओ की जगह पे हम क्या लिख दें, यहाँ पे एच टू एस लिख दें, एच टू ओ की जगह क्या लिख दें, एच टू एस, तो यहाँ पे फिर क्या आएगा, एच टू आ जाएगा, सल्फर आ जाएगा ना, सल्फर आ जाएगा तो ऑक्सीजन नहीं वाला होगा। तो जो फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिज्म अगर वाटर यूज कर रहा है फोटोसिंथेसिस में as a source of electron, तो उसको हम उसमें क्या होगा, ऑक्सीजन इवाल्व होगा। जिसमें ऑक्सीजन इवाल्व होता है उसको हम कहते हैं ऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस। क्या कहते हैं, ऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस। और जिसमें ऑक्सीजन नहीं इवाल्व होता है, अगर O2 evolve हुआ तो इसका मतलब कहाँ से, एच टू ओ से, एच टू ओ से O2 evolve हुआ तो उसको कहेंगे oxygenic photosynthesis, genic photosynthesis, photosynthesis. और दूसरा क्या हो गया, अगर एच टू एस यूज किए तो इस इसमें ऑक्सीजन नहीं हुआ तो उसको कहेंगे एन ऑक्सी, फोटोसिंथेसिस हो ही रहा है, एनऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस। ये दोनों हो गए। लाइट दोनों में देखो यहाँ पे भी था, ये हो गया, वहाँ पे भी चाहिए। अगर ये एक्सपेरिमेंट समझ में आ गया वान लीन का, तो देखो इन्होंने यही डिस्क्राइब किया था, लाइट डिपेंडेंट रिएक्शन होता है, hydrogen from suitable oxidizable compound चाहिए, reduce carbon dioxide to carbohydrate. ये कह रहे हैं कि सी ओ टू को कार्बोहाइड्रेट में बदलने के लिए इसमें हाइड्रोजन चाहिए, C six H twelve O six चाहिए, तो हाइड्रोजन इसको चाहिए, तो हाइड्रोजन मिलेगा कहाँ से, तो हाइड्रोजन कहेंगे हाइड्रोजन डोनर कोई होगा, तो हाइड्रोजन कहाँ से मिलेगा, तो एच टू ओ से मिलेगा चाहे एच टू ए से मिलेगा। तो एच टू ए के जगह पे क्या हो सकता है, ए के जगह पे ओ भी हो सकता है, क्या हो सकता है, सल्फर भी हो सकता है। तो जैसा अगर ओ होगा तो ऑक्सीजन इवाल्व होगा, अगर नहीं ए ओ होगा तो क्या होगा, सल्फर इवाल्व होगा। तो उसको जो इसमें सल्फर इवाल्व होगा उसको कहेंगे एनऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस, और जिसमें ओ टू इवाल्व होगा उसको कहेंगे ऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस। सिंपल सी बात है।
अब आता है जो मेन रिएक्शन है फोटोसिंथेसिस का, तो इसी आपको याद रखना है। फोटोसिंथेसिस का मेन रिएक्शन क्या है, तो ये बताओगे कि रिएक्शन ये है कि six C O two twelve H two O six C six H twelve O six six H two O six O two, ये मेन रिएक्शन है। यहाँ पे देखो ट्वेल्व ओ टू है तो यहाँ कितना है six twelve, twelve O two यहाँ पे भी है। इसी इसका ऑक्सीडेशन होता है तो ये बनता है, और इसका रिडक्शन होता है तो ये बनता है, यही है। आपको यहाँ देख के होगा कि सिक्स एच टू ओ फिर से निकल रहा है तो क्यों बारह यहाँ ले रहे हैं, तो ऐसा इसलिए होता है कि हम जो होते हैं एक रेडियो आइसोटोप टेक्निक होती है, हम जब जान गए हैं कि एच टू ओ लेंगे तो उसी से ऑक्सीजन निकलेगा, तो अगर इसका होता है तो यहाँ पे तो गड़बड़ हो जाता ना, इससे तो ऑक्सीजन से मतलब नहीं है ऑक्सीजन वाले से, एच टू ओ का ऑक्सीजन होगा तो इसको हमको बैलेंस करने के लिए ट्वेल्व एच टू ओ तो देना ही पड़ेगा। रेडियो एक्टिव आइसोटोप लेवल में हम क्या काम किए कि इस वाले को ऑक्सीजन को रेडियो लेबल्ड कर दिए। तो जब ये जब जहाँ मान लो यहाँ देखिए तो इसमें चेक करते हैं ग्लूकोज में क्या जो रेडियो लेबल्ड ये मार्क जो किए वो आया नहीं आया, यहाँ नहीं आया, यहाँ पे नहीं आया, यहाँ पे हाँ यहाँ पे आया, ये आ गया। तो इसका ये मतलब है ये वाला ही ऑक्सीजन यहाँ पे जाता है, इसको क्या कहते हैं ऑक्सीडेशन। तो फोटोसिंथेसिस में क्या होता है, क्या कहोगे वाटर का क्या होता है ऑक्सीडेशन होता है, वाटर का ऑक्सीडेशन, और सी ओ टू का क्या होता है रिडक्शन। तो एक तरह से क्या देख रहे हो, एक ही रिएक्शन में ऑक्सीडेशन भी हो रहा है और रिडक्शन हो रहा है। तो ये सब सारी प्रोसेस एक ही स्टेप में नहीं हो जाती है, ये बहुत सीरीज ऑफ केमिकल रिएक्शंस के बेस पे ये आगे बढ़ता है। अब आगे हम लोग पढ़ते हैं कि where C O two represent the glucose release from the water, oxygen release from the water was provide by using radioactive isotope. ये एक सिंगल स्टेप की प्रोसेस नहीं होती, वही सब सारी बातें मल्टी स्टेप होती है। Can you explain why twelve molecule, तो वही है रेडियो लेवल से हमने पता किया क्योंकि ओ टू बनाना है तो ट्वेल्व ही एच टू ओ से ही बनेगा, तो ट्वेल्व एच टू ओ लेना ही पड़ेगा। अब आ जाते हैं where does photosynthesis take place, तो हम जानते हैं किसमें होता है, green part of plant, part of plants. अब ये कह रहे हैं कि एक हर्बेसियस प्लांट है जो ये इस, इसकी पत्तियां जो है, पत्तियां तो ग्रीन है ही है और ये भी ग्रीन है। जैसे क्या होता है कि हर्बेसियस जो पौधे होते हैं उसमें क्या होता है, ये ग्रीन ग्रीन कलर के होंगे, तो इसमें भी क्लोरोफिल होगा, इसमें भी क्लोरोफिल होगा, तो जिसमें जिसमें भी क्लोरोफिल होगा वहाँ वहाँ फोटोसिंथेसिस होगा। तो मेजर जो होगा तुम्हारा लीव्स में होगा। पूछा जाए क्या स्टेम भी फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं, तो बोलोगे यस, अगर वो हर्बेसियस स्टेम हो जिसमें ग्रीन पिगमेंट हो क्लोरोफिल, वो भी कर सकता है फोटोसिंथेसिस। उसके अलावा जो फ्लावर देखे होगे, फ्लावर में जैसे ये फ्लावर है, फ्लावर में यहाँ पे देखे होगे कि ऐसे स्ट्रक्चर कुछ बने होते हैं जिसको हम कैलिक्स कहते हैं। तो कैलिक्स भी क्या होता है, ग्रीन कलर का होता है, तो ये भी फोटोसिंथेसिस कर सकता है। तो जो भी कोई भी हरा पार्ट जो जिसमें क्लोरोफिल होगा वो क्या करेगा, फोटोसिंथेसिस करेगा। तो मेजर जो होगा वो कौन सा होगा, पत्तियां होंगी। पत्तियों के अंदर कौन सा स्ट्रक्चर होगा, क्लोरोप्लास्ट होगा। क्लोरोप्लास्ट के अंदर क्या होगा, क्लोरोफिल होगा। जैसे कि देख लो यहाँ पे ये था तुम्हारा यहाँ पे ये था तुम्हारा लीफ, लीफ से हम ग्रीन पार्ट्स में होगा और अंदर जाओगे तो यहाँ पे एक स्ट्रक्चर था क्लोरोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट में, क्लोरोप्लास्ट के अंदर जाओगे तो यहाँ पे एक पिगमेंट होगा, यहाँ पे इसके अंदर उसका नाम है क्लोरोफिल। क्लोरोफिल किस कलर का है, ग्रीन पिगमेंट है। तो ये जहाँ जहाँ होगा वहाँ वहाँ होगा photosynthesis. You have answered the green leaf in the chloroplast based on the way you determined that the photosynthesis takes place in the green leaves plant, but it does also other parts of plant. Can you some part? तो क्या हो सकता है, कैलिक्स हो सकता है, यहाँ पे लिख सकते हो कैलिक्स होता है। उसके अलावा और क्या हो सकता है, उसके अलावा जो होता है कि स्टेम भी हो सकते हैं, ब्रैकेट में लिख सकते हैं हर्बेसियस स्टेम, ये सब हो सकते हैं। You you would recollect the previous unit that mesophyll cells, अगर हम लीफ का स्ट्रक्चर देख सकते हैं तो ऐसे था ना, यहाँ पे ऐसे ऐसे स्ट्रक्चर थे पत्तियों के, तो ये बीच में क्या था, मेसोफिल सेल्स थे, यहाँ पे जाइलम फ्लोएम था ऐसे करके। तो ये मेसोफिल सेल्स में ही क्या होते हैं, क्लोरोप्लास्ट लगे होते हैं। ये जो अभी क्लोरोप्लास्ट बताए हैं उसके अंदर क्लोरोफिल होता है, तो ये लगे होते हैं मेसोफिल सेल्स में। Usually chloroplast along them cell along the wall of the mesophyll cells. अब ये कह रहे हैं कि ये जो पत्ती है, ये वाली जो पत्तियां हैं, जैसे ये मेसोफिल सेल्स थी, मान लो एक सेक्शन काटा तुमने, ये ये पत्ती थी और इस इससे निकाला, इसका सेक्शन काटा, तो ये इपीडर्मल सेल थी, यहाँ पे इपीडर्मल सेल, यहाँ पे स्टोमेटा हो गया इपीडर्मल, यहाँ पे तुम्हारा जो सेल है वो कौन सा है, मेसोफिल सेल्स, ये सब तुम्हारे मेसोफिल सेल्स है। मेसोफिल सेल्स जब सन की रेडिएशन आ रही है तो मेसोफिल सेल्स पे पड़ रही हैं, तो इसी के अंदर मेसोफिल सेल्स के ही अंदर तुम्हारा क्या है, क्लोरोप्लास्ट है। तो यहाँ पे देखो ये क्लोरोप्लास्ट है, ये है, ये है, ये है, ये है, ये सब क्या है, क्लोरोप्लास्ट है। तो ये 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 सब सारे क्या है स्ट्रक्चर इसमें क्लोरोप्लास्ट है। अब डिपेंड करता है कि अब देखो ये मेसोफिल सेल्स हैं ये, और सन की लाइट पड़ रही है क्लोरोप्लास्ट, पत्ती का इंक्लाइंड पूछा जाए कि किधर के होगा, जैसे पत्ती, तो हम ये क्लोरोप्लास्ट अपने आप को इस तरह से अरेंज करेंगे कि ऑप्टिमम लाइट को ये एब्जॉर्ब कर सके और अधिक से अधिक फोटोसिंथेसिस में उसका यूज कर सके। तो क्लोरोप्लास्ट अगर मान लो सन की रेडिएशन तो फिक्स होके आती नहीं कि आज धूप बहुत ज़्यादा करेंगे कम होगा, वो तो वेरी करता है वो एनवायरमेंटल कंडीशन पे और डिफरेंट चीज़ों पे। इसको हमको देखना है कि अच्छा कैसे ये वेरी करता है। तो हम क्या करते हैं, जैसे ये मान लो मेसोफिल सेल्स हैं, इधर बना लेते हैं, जैसे देखो ये सन की रेडिएशन आ रही है, सन की रेडिएशन आ रही है, और ये एक तुम्हारा क्या था, मेसोफिल सेल्स है, और इसी में तुम्हारा ये है तुम्हारा क्लोरोप्लास्ट है। सन की रेडिएशन बहुत हाई है, बहुत ज़्यादा क्या है, हाई है, तो ये क्या काम करेंगे, ये अवॉइड करेंगे इसको, किसको, जो क्लोरोप्लास्ट होंगे ये अवॉइड करेंगे कि कम से कम लाइट मिले। क्यों? क्योंकि लाइट की इंटेंसिटी क्या है, हाई है। दूसरा गया अगर लो हो गया तो ये इस तरह से अरेंज अपने आप को कर लेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा लाइट इनको मिले। तो यही पूछा जा रहा है कि कैसे ये होगा, अरेंज करेगा, तो उसके लिए कई है। जैसे अगर जैसे ही सेल वाल, ये मेसोफिल सेल है, तो क्लोरोप्लास्ट यहाँ पे कब आ जाएंगे सेल वाल पे, जब सन की रेडिएशन क्या हो, लो हो।
और जैसे रेडिएशन हाई हुआ तो ऐसे ऐसे परपेंडिकुलर हो जाएंगे ताकि कम रेडिएशन फेस करें। तो इस तरह से क्या करते हैं क्लोरोप्लास्ट मेसोफिल सेल्स में मूव करते रहते हैं और वो वेरी करते हैं किस तरह की लाइट है, जैसी लाइट होगा उस तरह से उसका क्या होगा, अरेंजमेंट होगा। इसको देख लेते हैं क्या, क्या कर रहा है कि If you recollect the previous mesophyll cells, the leaves, the large number of chloroplasts, usually chloroplasts align themselves along the wall of mesophyll cells, such they get optimum quantity of incident light. मतलब ज़्यादा से ज़्यादा लाइट को क्या करे ये पाए। तो जो, जो अगर ये पूछा जाए कि आ, जो ये पूछ रहा है कि when do you think the chloroplast will be aligned with their flat surface parallel to the wall, तो ये, ये पैरेलल टू वॉल कब होगा, जब जैसे ये वॉल है इसके पैरेलल हो जाए यहाँ पे, जब सन की लाइट क्या हो, लो लाइट हो, तो ये कब होगा वॉल पे, जब लो लाइट इंटेंसिटी हो। और जब क्या when would you day perpendicular, कब खड़े खड़े हो जाएंगे इधर उधर, दूसरा यहाँ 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 अरेंज कब हो जाएंगे, जब सन की रेडिएशन क्या हो, बहुत हाई हो। तो यही है, तो यहाँ पे कब हो, जब हाई लाइट इंटेंसिटी हो, इंटेंसिटी हो, तो ये हो गया लो और लाइट हाई लाइट इंटेंसिटी। तो ये हम समझ गए कि क्लोरोप्लास्ट अपने आप को इस तरह से अरेंज करते हैं जिस हिसाब से लाइट की इंसिडेंट आप हो, जो इंटेंसिटी हो उस हिसाब से। अब आते हैं थोड़ा सा पढ़ लेते हैं क्लोरोप्लास्ट क्या होता है। क्लोरोप्लास्ट क्या होता है, इसको कहते हैं semi autonomous organelle, semi autonomous cell organelle, organelle. अब देखो ये क्या है, इसके अंदर सेमी ऑटोनॉमस इसलिए कहते हैं कि इसके, इसके पास खुद का डीएनए होता है, इसके पास खुद का आरएनए होता है, इसके पास खुद का राइबोसोम होता है। तो राइबोसोम किस एस का होता है, सेवेंटी एस का। ये जो होता है इसमें पूरा फ्लूइड, भले मान लो ये डबल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर है, आउटर मेम्ब्रेन इनर मेम्ब्रेन, एक क्लोरोप्लास्ट की मेम्ब्रेन है। उसके अंदर जो होता है यहाँ पे देखो ये सिक्के की तरह कुछ स्ट्रक्चर बने हुए हैं, जिसको हम क्या काम करते हैं कि ऐसे ऐसे देखो जैसे सिक्के की तरह ऐसे, और ये तार की तरह जुड़े हुए हैं सिक्के आपस में, सिक्कों का ढेर आपस में तार से जुड़ा हुआ है। उसके बाद ये सब पूरा फ्लूइड भरा है, जो फ्लूइड भरा है उसको हम कहते हैं स्ट्रोमा। जो फ्लूइड भरा है उसको क्या कहते हैं, स्ट्रोमा। जो पूरा फ्लूइड भरा हुआ है उस फ्लूइड में कुछ ऐसे चीज़ें रखी गई हैं जो सिक्के की तरह रखी गई हैं और कुछ तार से जुड़ी हुई हैं, उसको हम क्या कहते हैं, थैलाकॉइड कहते हैं। क्या कहते हैं, एक को हम क्या कहेंगे, थैलाकॉइड, एक को क्या कहेंगे, थैलाकॉइड। और इस पूरे स्ट्रक्चर को क्या कहेंगे, ग्रेनम। क्या कहेंगे, ग्रेनम। तो ग्रेनम एक, ये एक पूरा स्ट्रक्चर थैलाकॉइड के ग्रुप को कहेंगे वो ग्रेनम, और कई ग्रेनम को मिला के हम क्या कहेंगे, ग्रेना। अब ये जो, जो ये ग्रेना है, ये ग्रेना और ये ग्रेना आपस में जुड़े हैं एक तार से, तो ये भी इसी तरह के केमिकल कंपाउंड से लग रहा मिलके बना हुआ है मेम्ब्रेन की तरह। तो इसको कहेंगे, चूंकि ये स्ट्रोमा में है और जो ये जो दोनों को जोड़ रहा है ग्रेना, उसको हम क्या कहते हैं, लैमिली कहते हैं। क्या कहते हैं, लैमिली। तो जो दोनों को जोड़ने का काम कर रहा है, चूंकि है तो ये ए, किसका है, आ, क्या कहते हैं, ग्रेना का पार्ट, लेकिन ये चूंकि स्ट्रोमा में पाया जाता है एक तार की तरह, इसलिए कहते हैं इसको स्ट्रोमा लैमिली।
यह कंफ्यूजिंग करने के लिए है, क्या कर सकते हो कि स्ट्रोमा लैमली है, वो है लैमली या ग्रेना है, लेकिन वो क्या पाया जा रहा है, स्ट्रोमा में पाया जा रहा है, इसलिए इसको कहें स्ट्रोमा लैमली। तो ये हो गया। इसके अलावा क्या होता है, इसमें स्टार्च ग्रेन्यूल फोटोसिंथेसिस करेगा तो स्टार्च बनेंगी, स्टार्च ग्रेन्यूल होगा, यही ना आयोडीन पॉजिटिव टेस्ट देंगे। उसके अलावा इसमें सेवेंटी एस राइबोसोम होंगे, स्ट्रोमा होगा, ग्रेना होगा, स्ट्रोमा लैमली होगा, इनर में आउटर में। अगर हम एक थैलाक्वाइड को बाहर निकालें तो इसमें भी देखेंगे इस तरह का ये स्ट्रक्चर होता है, डबल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर होता है। बाहर वाले को हम क्या कहेंगे, स्ट्रोमा। जैसे इसके बाहर वाले यहाँ वाले के स्ट्रक्चर को क्या कहेंगे, स्ट्रोमा। इसके अंदर वाले को कहेंगे स्ट्रोमा, इसको कहेंगे, इसको कहेंगे थैलाक्वाइड लूमेन, थैलाक्वाइड लूमेन, इसको क्या कहेंगे, थैलाक्वाइड लूमेन। स्ट्रोमा और थैलाक्वाइड लूमेन दो चीज़ बन गए। इसको क्या कहेंगे, इसको थैलाक्वाइड मेम्ब्रेन, थैलाक्वाइड मेम्ब्रेन। इतना समझ में आ गया। स्ट्रोमा इसके बाहर वाला, थैलाक्वाइड मेम्ब्रेन, थैलाक्वाइड लूमेन इसके अंदर वाला। इन दो, अगर दो थैलाक्वाइड या ग्रेना को जोड़ना है तो स्ट्रोमा लैमिनिस जोड़ दो। और इसमें क्या क्या होता है, तो ये इसमें सर्कुलर डीएनए भी होता है, डीएनए भी होता है, और जो कि क्या करता है, सर्कुलर डीएनए है तो वो क्या करता है, डीएनए रिप्लिकेशन में पार्टिसिपेट करता है। अब एक बात और आती है कि ये एक ऐसा, इसमें एक एंजाइम होता है जिसका नाम होता है रूबिस्को। क्या होता है, रूबिस्को। एक ऐसा एंजाइम है जो सी ओ टू को फिक्स करता है, और दूसरा एक एंजाइम है जो प्रोटीन, प्रोटीन सिंथेसिस करता है। तो इस तरह के जो होते हैं, इसमें किस किस की सिंथेसिस होती है, तो प्रोटीन की भी सिंथेसिस होती है, और दूसरा क्या होता है, कार्बन की भी सिंथेसिस होती है। इस दोनों रिएक्शन में, इन दोनों रिएक्शन में हम, हम ये देख लेते हैं कि क्या क्या होता है। दो तरह के रिएक्शन होते हैं इसमें, एक होता है डार्क रिएक्शन और एक होता है लाइट रिएक्शन। उसको कैसे समझते हैं, देखो, एक होता है लाइट रिएक्शन, फोटोसिंथेसिस, पूरी फोटोसिंथेसिस दो भागों में बांट देते हैं, लाइट रिएक्शन और एक होता है तुम्हारा डार्क रिएक्शन। डार्क रिएक्शन हो गया। तो जो, जो सिक्के की तरह है, जैसे सन की रेडिएशन जब आएगी तो ये स्ट्रोमा में नहीं, इससे कोई मतलब नहीं, स्ट्रोमा से कोई मतलब नहीं, ये आएगी पड़ेगी सीधे ये सिक्के वाले स्ट्रक्चर में, और ये सिक्के वाला स्ट्रक्चर में ग्रीन दिख रहा है, इसी में तुम्हारा पिगमेंट्स हैं। किसमें है, ये जो सिक्के वाले स्ट्रक्चर है ये किस कलर का हो रहा है, ग्रीन कलर का दिख रहा है, इसी में सारे पिगमेंट्स हैं, इसी सिक्के वाले कलर में। तो पूछा जाए कि लाइट से किससे मतलब होगा, इसी से होगा, इनसे मतलब होगा, इससे मतलब होगा, इससे मतलब, इससे नहीं मतलब होगा, स्ट्रोमा से। तो लाइट रिएक्शन, इसका मतलब लाइट से जो भी रिएक्शन चलेंगी वो किसमें चलेगी, ग्रेना में। तो यहाँ क्या लिख देंगे, ग्रेना। लाइट रिएक्शन कहाँ होती है, ग्रेना में। और इसके अलावा जितनी भी रिएक्शंस होती हैं उसको हम कहते हैं डार्क रिएक्शन, वो चलती है कहाँ पे, स्ट्रोमा में। किसमें चलती है, स्ट्रोमा में। तो दो तरह की रिएक्शंस हो गए फोटोसिंथेसिस में, लाइट रिएक्शन और दूसरा क्या होगा, डार्क रिएक्शन। लाइट रिएक्शन जो होती है वो ग्रेना में चलती है, या कह सकते हो थैलाक्वाइड में चलती है, या कह सकते हो स्ट्रोमा लैमली में चलती है। और जबकि डार्क रिएक्शन किस में चलती है, वो चलती है स्ट्रोमा में। ठीक है, इन दोनों का कोऑर्डिनेशन कैसे होता है, लाइट रिएक्शन और डार्क रिएक्शन का कैसे कोऑर्डिनेशन होता है, तो इसको समझने के लिए थोड़ा सा हम लोग इधर आ जाते हैं और ये देखते हैं।
एक स्ट्रक्चर बनाते हैं, उसको समझ लेते हैं कि कैसे होता है। देखो यहाँ पे एक, एक ये रिएक्शन है, इसको हमने क्या किया, लाइट रिएक्शन, क्या कर रहे हैं, लाइट रिएक्शन। इसमें जो है सन की रेडिएशन आ रही है और यहाँ पे क्या हो रहा है, एच टू ओ का ब्रेकडाउन हो रहा है और ओ टू बन रहा है। और यहाँ पे जो है तुम्हारा क्या आ रही है, सन की रेडिएशन आ रही है, सन की रेडिएशन आ रही है। सन की रेडिएशन में ही क्या हो रहा है, एच टू ओ का ब्रेकडाउन हो रहा है, टू एच टू ओ, और क्या हो रहा है, ओ टू इवाल्व हो रहा है लाइट रिएक्शन में। इस लाइट रिएक्शन की वजह से कुछ कंपाउंड बन रहे हैं, केमिकल कंपाउंड, उसका नाम है एटीपी और क्या है, N A D P H two. इस केमिकल कंपाउंड का इस्तेमाल जो हो रहा है, एक रिएक्शन होती है उसको कहते हैं डार्क रिएक्शन, इसमें हो रहा है। इस केमिकल कंपाउंड का अब ये जो है ये इसका इस्तेमाल कर लिया और इन दोनों कंपाउंड का इस्तेमाल कर लिया। इस केमिकल इस्तेमाल करने के बाद इसकी जो, जो बचे खुचे मटेरियल थे N A D P plus और ए डी पी प्लस, ये दोनों फिर से लाइट रिएक्शन को दे दिया गया कि फिर से आप बना के इसको साइकिल चलाते रहो। अगला इसमें क्या होगा कि जैसे डार्क रिएक्शन है, यहाँ पे क्या होगा, डार्क रिएक्शन में सी ओ टू जो होगा वो फिक्स कर देगा C six H twelve O six, C O two fix हो जाएगा और किस में बन जाएगा, C six H twelve. Light reaction हम लोगों ने कहाँ पढ़ा था, ये पढ़ा था ग्रेना में, और डार्क रिएक्शन कहाँ पढ़ा था, ये पढ़ा था स्ट्रोमा में, है ना। इन सारे रिएक्शन में हमने ये देखा कि लाइट का केवल इन्वॉल्वमेंट क्या हो रहा है लाइट रिएक्शन में। लाइट रिएक्शन के प्रोडक्ट अगर पूछा जाए क्या क्या हो गया, तो लाइट रिएक्शन में ऑक्सीजन तो बन ही रहा है, साथ में एटीपी NADPH2 बनता है। पूछा जाए कि एटीपी NADPH2 का क्या रोल है, तो एटीपी एक तरह का एनर्जी का सोर्स है, जिसको हम क्या कहते हैं आगे पढ़ेंगे लेकिन डिटेल में इसको जानते हैं currency of energy. Currency of energy जब भी पूछा जाए तो बताओगे किसको कहते हैं, कार्बोहाइड्रेट को। ये जो होता है NADPH2 होता है, ये होता है रिड्यूसिंग पावर। कभी कभी ये लोग लिख देते हैं कि रिड्यूसिंग पावर दोनों होता है, नहीं, रिड्यूसिंग पावर कौन है, NADPH2। केवल रिड्यूसिंग पावर ये है, ये दो, ये एनर्जी है और दूसरा क्या है, रिड्यूसिंग पावर है। CO2 जो होता है उसका रिडक्शन हो जाता है किसमें, ग्लूकोज में। CO2 का रिडक्शन किसमें हो जाता है, ग्लूकोज में। इस रिडक्शन को होने के लिए, CO2 से ग्लूकोज में बनने के लिए जो पावर की ज़रूरत पड़ती है, जो एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है, वो आती कहाँ से, लाइट रिएक्शन से, that is ATP और NADPH2। NADPH2 reducing power देता है यहाँ पे NADPH2, और एटीपी क्या देता है, एनर्जी देता है। इसी की वजह से ये बनता है। तो अगर कुल देखा जाए अल्टीमेटली तो ये जो रिएक्शन है यहाँ पे, ये वाला है, ऊपर वाला जो था इससे केवल क्या कंसर्न कर रहा है, ये वाला रिएक्शन। तो ये वाला जो रिएक्शन है, नीचे वाला डार्क रिएक्शन, इसी में एक्चुअल हमारा जो प्रोडक्ट बन रहा है, लेकिन ये केवल इस पर डिपेंडेंट है किस बात के लिए, एटीपी और NADPH2। अगर हम कहें कि बाहर से हम सप्लाई कर दें रिड्यूसिंग पावर का एटीपी और NADPH H two का, तो क्या ये सी ओ टू का रिडक्शन हो सकता है? बोलोगे यस। अगर हम ये बाहर से ये, ये रिड्यूसिंग पावर और एनर्जी दे दे तब भी ये क्या होगा, रिडक्शन होगा, अगर इन इस लाइट रिएक्शन के अलावा भी, ठीक है। तो ऐसे बहुत से एक्सपेरिमेंट हैं जिनमें ऐसा कुछ किया गया है। तो हम पूरे फोटोसिंथेसिस को दो भागों में बांटते हैं, पहला लाइट रिएक्शन, दूसरा डार्क रिएक्शन। ये ग्रेना या थाइलाकॉइड लूमेन चलता है, यहाँ पे ही फोटो जो लाइट के प्रेजेंस में वाटर का स्प्लिटिंग होता है, इसको कहते हैं photolysis of water, oxygen evolve होता है, इसकी वजह से प्रोडक्ट ये बनता है। यहाँ पे जो होता है डार्क, डार्क रिएक्शन को इसलिए लाइट इंडिपेंडेंट फेज कहते हैं क्योंकि लाइट पे डिपेंड नहीं है, और इसको क्या कहते हैं, लाइट डिपेंडेंट फेज। तो इतना अगर क्लियर हो गया होगा तब हम लोग अब आते हैं एनसीईआरटी पे, देखते हैं क्या कर रहे हैं ये। देखो, you have studied structure chloroplast, stroma lamellae, matrix stroma है, the clear division of labour सब में है, responsible for trapping light energy, also synthesis ATP and NADPH2। In stroma enzymatic reaction जितना भी चलता है, CO2 reduction वाला वो चलता है। फार्मर सेट मतलब जो लाइट रिएक्शन है, लाइट रिएक्शन कहते हैं उसको, फोटोकेमिकल रिएक्शन भी कहते हैं लाइट रिएक्शन को। Latter not directly derived but dependent upon the product of light reaction. क्या है प्रोडक्ट, ये दोनों है। Hence distinguish latter called dark reaction. Carbon reaction, however this should not be constructed mean they occur in darkness. Dark reaction का ये मतलब नहीं केवल वो डार्क में होता है, वो लाइट रहे चाहे ना रहे उससे कोई मतलब नहीं, वो होगा। इसमें देखो लिपिड ड्रॉपलेट भी है, तो इसको समझ लेना है। अब आगे हम लोग पढ़ते हैं कि पिगमेंट का आइसोलेशन हम लोग कैसे करेंगे, how pigments involve in the photosynthesis. Pigment का इन्वॉल्व करने के लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, पत्ती ले लेंगे। पत्ती में हम जानते हैं कि क्या है, क्लोरोप्लास्ट है। क्लोरोप्लास्ट के अंदर क्या है, तो क्लोरोप्लास्ट के अंदर ऐसे ऐसे कुछ सिक्के की तरह स्ट्रक्चर है। सिक्के की तरह स्ट्रक्चर में ही तुम्हारा ये है क्या, पिगमेंट्स है। इसी पिगमेंट, पिगमेंट है, यही लाइट को एब्जॉर्ब करता है, इसीलिए इसी पिगमेंट वाले स्ट्रक्चर जिसको हम क्या कहते हैं ग्रेना, इसी में क्या कर चलता है, लाइट रिएक्शन चलता है। इसी पिगमेंट को हमको निकालना है, तो पिगमेंट तो बहुत तरह के होते हैं, तो पिगमेंट को निकालना है तो पिगमेंट कौन कौन होते हैं, तो सबसे जो यूनिवर्सल पिगमेंट होता है आ, वो होता है तुम्हारा फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिज्म के लिए, कहोगे क्लोरोफिल। कौन होता है, chlorophyll is the universal pigment होता है। क्लोरोफिल ए, जैसे क्लोरोफिल कई तरह के होते हैं, उसमें क्लोरोफिल ए जो होता है वो सब में पाया जाता है, हर फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिज्म में जो हायर प्लांट के हैं। क्लोरोफिल ए हो गया, क्लोरोफिल बी हो गया, कैरोटिनॉइड हो गया जिसको कैरोटीन भी कहते हैं, कैरोटीन, जेंथोफिल, ये चार पिगमेंट हैं जिनको हम हम हायर प्लांट में आसानी से पत्तियों को देख सकते हैं। ये चारों पिगमेंट होंगे कहाँ, तो ये चारों पिगमेंट होंगे इसी क्लोरोप्लास्ट के जो ग्रेना वाला था उसी में था। जब हमको इस इन सारे पिगमेंट को अलग करना है तो हम क्या करेंगे, इसको सेपरेट करेंगे। क्या करेंगे, सेपरेशन करेंगे। सेपरेशन करने के लिए क्या कर सकते हैं, तो ये तो ऐसा है ना कि चावल से कंकड़ निकालने वाली बात है, तो लिक्विड है, आपको मॉलिक्यूल है, तो सेपरेट करने के लिए हम क्या काम करेंगे, एक सेपरेटिंग टेक्निक लगाएंगे जिसको कहेंगे क्या, Chromatography. Chromatography Chromatography क्या करता है, तो ये क्या करता है, सेपरेट करता है। ये कई तरह के होते हैं, जैसे बहुत से अगर दूसरे मॉलिक्यूल से, जैसे सिंपल अगर हमको पेपर Chromatography करना है, जैसे पिगमेंट को सेपरेट करना है, तो ये पेपर Chromatography करके हम लोग कर सकते हैं। इसके अलावा और भी Chromatography टेक्निक होती है, जैसे टीएलसी होता है, थिन लेयर Chromatography, एचपीएलसी होता है, ये बहुत से ऐसे होते हैं। लेकिन हमको क्या करना है, यहाँ केवल पिगमेंट सेपरेट करने के लिए Chromatography करेंगे। ये एक सेपरेटिंग टेक्निक होती है जो पिगमेंट को सेपरेट करता है। तो सेपरेट कैसे करता है, Chromatography कैसे वर्क करता है, इसको हम लोग अब समझेंगे। तो Chromatography जो वर्क कराना है उसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले जो ये पत्ती है इसको तोड़ लेंगे, इसमें से जो वेन्स है, जो वेन्स ऐसे लगे इनको हटा लेंगे, जो केवल सेल्स हैं उनको लेंगे। एक ट्यूब लेंगे, उसमें क्या करेंगे, सॉल्वेंट डाल लेंगे, सॉल्वेंट के ऑर्गेनिक सॉल्वेंट डाल लेंगे, मिथेनॉल वगैरह ये सब डाल लेंगे। डालने के बाद इसको क्रश कर देंगे, इसमें से सारे पिगमेंट जो होंगे ओवरनाइट के लिए रख देंगे, आ जाएगा इसमें। अब लेकिन जो, जो लिक्विड है ये तो एकदम मिक्सर है ना, कई पिगमेंट का one two three four one two three four सारे पिगमेंट का है। तो हम इसको एक टेक्निक का इस्तेमाल करते हैं, पेपर Chromatography. पेपर एक लेंगे, इसी इस, इसी में सारे जो चारों लिक्विड मिक्सर है इससे एक ड्रॉप यहाँ रख देंगे और इस इस पेपर को एक एक क्या करेंगे, वाटर में कर देंगे, तो कैपिलरी फोर्स से ये ऊपर राइज करेगा और इसको सॉल्वेंट भी मूव करेगा और उसके बाद क्या होगा, कंपाउंड को भी मूव कराएगा, जो जो इसमें पिगमेंट होंगे। मान लो एक पिगमेंट की ले यहाँ पे आई, दूसरा पिगमेंट तुम्हारा यहाँ पे आया, तीसरा पिगमेंट जो है यहाँ पे आया, तीसरा पिगमेंट यहाँ पे आया, चौथा यहाँ पे आया। तो अगर इस तरह का पिगमेंट आ रहा है तो अगर पूछा जाए कि ये बताइए कि ये वाला जो पहला पिगमेंट, दूसरा, तीसरा, इसमें सबसे भारी कौन पिगमेंट होगा, वेटेड कौन होगा, तो जो भारी होगा बेचारा धीमे धीमे चढ़ेगा, कैपिलरी फोर्स उस पर ज़्यादा नहीं लग पाएगा, तो ये वाला ज़्यादा बल्कि होगा, ये थोड़ा कम उससे वेट का होगा, ये उससे कम वेट का होगा, ये सॉल्वेंट तो सबसे कम वेट का है। तो इस तरह से हम क्या करते हैं, इस किस बेसिस पे चल रहा है, तो साइज कर सकते हो और वेट के बेसिस पे ये राइज कर रहा है, कैपिलरी फोर्सेस पे लग रही है। तो इससे हम क्या करते हैं, पिगमेंट को आइसोलेट कर लेंगे। अब पेपर को सुखा लेंगे और यहाँ से कैंची से कट करके इनको अलग अलग कर करके हम पेपर से सॉलिड में आ गया। अब इसको हम क्या कर लेंगे, अलग अलग ट्यूब बना बना के उसमें रख देंगे। पहला वाला कट करके कैंची में इसमें रख दिया, इसमें रख दिया, देखो सेपरेट हो गया Chromatography में। तो यही है जो पिगमेंट को कैसे सेपरेट करते हैं। तो इसके लिए हम क्या काम करते हैं, Chromatography टेक्निक करते हैं। अब देखो वो कौन से है, जैसे कैसे करते हैं, इसका थोड़ा सा पिक्चोरियल फॉर्म यहाँ दिखाया गया है। ये ये पिगमेंट है, क्लोरोफिल बी है और chlorophyll A, xanthophyll, carotene and solvent, ये है। एक पत्ती थी उसमें इन्होंने यहाँ पे देखो मार्क करके लगाया, सॉल्वेंट सबसे ऊपर गया, इस तरह से रन कराया। रन कराने के बाद ये ये बीकर है जिसमें रखा है, ये हमको मिला। तो यहाँ पे हमने ये देखा कि लीफ का स्ट्रेन यहाँ पे रखा था, ये आ गया। क्लोरोफिल बी सबसे नीचे, सबसे भारी। अगर मॉलिक्यूलर वेट पूछा जाए ए बी सी डी में तो कौन होगा, ए सबसे ज़्यादा, बी, फिर क्या सी, फिर क्या डी। तो इस तरह से मॉलिक्यूलर वेट होगा। तो सबसे ज़्यादा होगा क्लोरोफिल बी, इसका कलर किस इस तरह का आएगा थोड़ा सा। क्लोरोफिल ए क्या होगा, ग्रीन कलर का, जेंथोफिल कुछ इस कलर का, कैरोटीन कुछ इस कलर का। तो इस तरह से क्या होगा, हम सेपरेट कर लेंगे। अब इनको अलग करना है तो यहाँ से कैंची से काट लेंगे और एक नई ट्यूब में इसको अलग कर लेंगे, इसको अलग ट्यूब में रख लेंगे, इसको अलग ट्यूब में रख लेंगे, इसको अलग ट्यूब में रख लेंगे, ठीक है। तो इस तरह से हमारा पिगमेंट क्या हो गया, सेपरेट हो गया। पिगमेंट सेपरेट होने के बाद हम क्या करते हैं, इन, इन हर पिगमेंट की एक खासियत होती है कि पर्टिकुलर वेवलेंथ पे वो एब्जॉर्प्शन शो करता है। तो अब हम सब सभी ट्यूब को इस, इस वाले ट्यूब को, जैसे इस वाले ट्यूब को, सभी ट्यूब जितने भी हम पिगमेंट को सेपरेट किए सभी ट्यूब को अप्लाई करेंगे। एक स्पेक्ट्रोफोटोमीटर होता है, एक इंस्ट्रूमेंट, उस पर हम क्या करेंगे, अप्लाई करेंगे। उस पर हम देखेंगे कि इसकी एब्जॉर्प्शन कितने पे मैक्सिमम आ रही है, क्या आ रही है, एब्जॉर्प्शन जो है कितने पे मैक्सिमम आ रही है। तो हम यहाँ पे जो है इसको अप्लाई कर रहे हैं, ये पिगमेंट था क्लोरोफिल बी का, ए का, तो इस पर लाइट पास कराएंगे और लैम्डा मैक्स वैल्यू देखेंगे कितने मैक्सिमम एब्जॉर्प्शन ये कर रहा है। तो हम देख रहे हैं कि यहाँ पे कि जो तीन पिगमेंट का हम लोग यहाँ पे देखे हैं, किसका किसका देखे हैं, chlorophyll, chlorophyll A, chlorophyll B और कैरोटेनॉइड, इन तीन का देखे हैं। तो ये क्लोरोफिल ग्रीन कलर का है, ये थोड़ा सा देखो ब्लू, ब्लू ग्रीन है, क्रोमेटोग्राम इसको कहते हैं क्रोमेटोग्राम, जो हमने अभी पेपर देखे उसको chromatogram. Chlorophyll B yellow green colour का, xanthophyll yellow, carotenoid yellow to orange. तो इसमें देखो कैरोटेनॉइड्स का है, क्लोरोफिल ए का है, क्लोरोफिल बी का है, इस तरह का है। तो मैक्सिमम एब्जॉर्प्शन देखो यहाँ पे इसी में हो रहा है, क्लोरोफिल ए का, क्लोरोफिल ए का किस पे हो रहा है, ब्लू रीजन में, और किस रीजन में, रेड रीजन में, किस रीजन में, रेड और ब्लू रीजन में ही क्या हो रहा है, ये क्लोरोफिल ए का एब्जॉर्प्शन हो रहा है। दूसरा है कि ये वाला फिगर दिखा रहा है कि रिलेटिव रेट ऑफ फोटोसिंथेसिस, जिस पे सबसे ज़्यादा एब्जॉर्प्शन हो रहा है उसी पे देखा जा रहा है, ब्लू और रेड पे ही ये भी आ रहा है, ऑक्सीजन इवोल्यूशन भी सबसे ज़्यादा हो रहा है। तो जब दोनों का वो मतलब क्या करोगे, मर्ज करोगे तो देखोगे कि रिलेटिव रेट ऑफ फोटोसिंथेसिस ये वाला था एक्शन स्पेक्ट्रम, और एब्जॉर्प्शन वाला भी इसी पे शो कर रहा है। तो हमको क्या मिला, ये देख रहे हैं कि ब्लू और रेड रीजन में मैक्सिमम जो होता है फोटोसिंथेसिस होती है, और उसी पे मैक्सिमम, क्यों, क्योंकि उसी पे मैक्सिमम एब्जॉर्प्शन होता है, इसलिए action spectrum closely related to होता है किसके, एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम। जितने पे जिस जिस वेवलेंथ पे सबसे ज़्यादा मैक्सिमम एब्जॉर्प्शन होगा उसी पे सबसे ज़्यादा फोटोसिंथेसिस होगा। तो मैक्सिमम एब्जॉर्प्शन ब्लू रेड पे होता है, उसी पे मैक्सिमम फोटोसिंथेसिस होता है। इसको चेक करने के लिए हम क्या देखते हैं, ऑक्सीजन इवोल्यूशन देखते हैं। यहाँ पे कुछ कुछ चीज़ें लिखी गई हैं कि can you guess which most abundant pigment in the world, तो बताओगे क्लोरोफिल ए। किसी में कुछ हो चाहे ना हो क्लोरोफिल ए होगा, कंफर्म है। Let us graph the showing the ability, ये सब विबग्योर हो गया। ये देखो wavelength light does show any absorption peak, यही बता रहा है ब्लू और रेड में सबसे ज़्यादा एब्जॉर्प्शन होता है। अब आगे आते हैं, now look, now look the showing the wavelength maximum photosynthesis occur in the plant, can you see the wavelength at which the maximum absorption chlorophyll A, तो क्या ब्लू रेड पे होता है, ब्लू रेड रीजन पे, and so rate of photosynthesis, hence the conclude the chlorophyll A chief associated with photosynthesis. But looking figure हम जानते हैं कि जिसपे मैक्सिमम एब्जॉर्प्शन है इसलिए एक्शन स्पेक्ट्रम एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम दोनों क्या होगा, सेम होगा। तो यही इसमें पूरा बताया गया है कि एक्शन स्पेक्ट्रम एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम दोनों सेम होता है। अब आगे क्लोरोफिल ए की तो बात ही कर लिए, अब ये पूछ रहे हैं कि ये सब क्या करेंगे, अदर पिगमेंट।
अदर पिगमेंट क्या करेंगे, जैसे क्लोरोफिल बी हो गया, क्लोरोफिल बी हो गया, उसके बाद क्या हो गया, जेंथोफिल हो गया, कैरोटिनॉइड, ये सब क्या काम करेंगे। तो कैरोटिनॉइड देखो एक्चुअली क्या होता है, कैरोटिनॉइड को दो भागों में हम लोग बांट सकते हैं, कैरोटीन और क्या जेंथोफिल। कैरोटीन और क्या जेंथोफिल, दो तरह को, एक कैरोटीन हो गया, जेंथोफिल। तो क्लोरोफिल, जेंथोफिल ये सब क्या हो गए, ये सब एसेसरी पिगमेंट हो गए। ये क्या काम करेंगे, जब लाइट बहुत तेज आएगी तो ये जो होगा, जैसे क्लोरोफिल ए अकेला है बेचारा, लाइट बहुत तेज आई तो इसका फोटो ऑक्सीडेशन हो जाएगा, मतलब ये डिस्ट्रक्ट हो जाएगा, तो इससे बचा लेते हैं कौन कौन, ये सब जो पिगमेंट है, जेंथोफिल, कैरोटिनॉइड, क्लोरोफिल, ये सब क्या बचा लेते हैं। तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। एसेसरी पिगमेंट क्या काम करते हैं, एसेसरी पिगमेंट क्या होता है, क्लोरोफिल ए को एनर्जी भी ट्रांसफर करते हैं, दूसरा फोटो ऑक्सीडेशन से बचाते हैं किसको, क्लोरोफिल ए को। तो इसमें मेन कौन है, क्लोरोफिल ए है, और सब क्या है, एसेसरी पिगमेंट है जो इनको बचाते हैं। अब आते हैं what is the light reaction. Light reaction क्या होता है, तो ये जो पढ़ा था क्लोरोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट में यही ग्रेना पढ़ा था, इसी में ये इसको बाहर निकालोगे जो थैलाक्वाइड था, थैलाक्वाइड में देख रहे हो ये मेम्ब्रेन है, इसी मेम्ब्रेन में तुम्हारा जो है ये वाला पिगमेंट है, फोटो सिस्टम ये सब है, तो इसी में ये तुम्हारा लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स पाया जाता है। किसी में, इसी में, ये क्या है, थैलाक्वाइड है, थैलाक्वाइड में पाया जाता है। इसी में क्या होता है, जो पिगमेंट्स होते हैं मालिक्यूल, और सेंटर में क्या होगा, क्लोरोफिल ए, जो क्लोरोफिल ए होगा, लाइट आएगी तो सबसे पहले क्या होगा, अदर एसेसरी पिगमेंट के पास आएगी, जिसको हम क्या कहेंगे, एंटीना कहेंगे, और वो फिर जाएगी किसको एनर्जी देंगे, वो रिएक्शन सेंटर को देंगे, फिर वो प्लांट में इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर को इलेक्ट्रॉन रिलीज कर देगा। तो light reaction is the photo chemical reaction, ये फोटो केमिकल रिएक्शन होता है, इंक्लूड द एब्जॉर्प्शन, ये तीन बातें करता है लाइट रिएक्शन। लाइट को पहले एब्जॉर्ब करता है और ऑक्सीजन इवॉल्व करता है, वाटर स्प्लिटिंग करता है, हाई एनर्जी केमिकल बॉन्ड बनाता है ATP and NADPH2। Several protein complex involve the process pigment. अब देखो ये जो, जो ये पिगमेंट बने हुए हैं इसमें वो प्रोटीन से बने हुए हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बात है। ये जो पिगमेंट बने हैं ये किससे बने हैं, प्रोटीन से बने हुए हैं। उस प्रोटीन का नाम लिख लो, उस प्रोटीन का नाम है, क्या नाम है, D one D two protein, D one and D two protein. ये प्रोटीन से ही बाउंड होते हैं सारे पिगमेंट्स इस थैलाक्वाइड मेम्ब्रेन में, तो ये बाउंड होंगे, D one D two protein होते हैं, इसी से बाउंड होते हैं। तो देखो यहाँ पे, और ये सब बनाते हैं light harvesting complex within the photo system one अब फोटो सिस्टम टू। अब देखो दो तरह के फोटो सिस्टम बना दे, इस पूरे सिस्टम को कहेंगे फोटो सिस्टम, क्योंकि ये लाइट को ये एक ऐसा सिस्टम है जो लाइट से कंसर्न रखता है। इसमें क्या आता है, क्लोरोफिल ए मॉलिक्यूल जो होता है उसका एब्जॉर्प्शन मैक्सिमम जो होता है अलग अलग रेंज पे होता है। जैसे कोई क्लोरोफिल ए मॉलिक्यूल जो पी सिक्स एट्टी पे एब्जॉर्ब करता है, कोई पी सेवन हंड्रेड पे एब्जॉर्ब करता है, और यही रिएक्शन सेंटर का काम करता है। जिसमें सिक्स एट्टी पे एब्जॉर्ब करेगा उसको हम कहेंगे P S two, photo system two, और जिसपे सेवन हंड्रेड पे करेगा उसको कहेंगे P S one. P S two P S one इस वे से नाम है कि पहले पी एस वन खोजा गया था, बाद में पी एस टू खोजा गया था, इसलिए ऐसा कहते हैं। इसको हम थोड़ा यहाँ से समझ लेते हैं।
देखो ये फोटो सिस्टम एंटीना कॉम्प्लेक्स इन, इसमें क्या होता है कि ये एसेसरी पिगमेंट है, क्या क्या है इसमें, क्लोरोफिल बी, कैरोटीन, जेंथोफिल, ये सब है। वो क्या करते हैं, लाइट को आता है यहाँ पे तो ये रेजोनेंस ट्रांसफर करते हैं, नो केमिकल रिएक्शन। कैसा करते हैं, रेजोनेंस ट्रांसफर करते हैं। और ये ट्रांसफर क्लोरोफिल ए जिसको रिएक्शन सेंटर करते हैं, इस पूरे को हम क्या कहेंगे, फोटो सिस्टम। अगर chlorophyll A molecule P six eighty पे एब्जॉर्ब करता है तो ये पी एस टू कह देंगे। अगर chlorophyll A molecule seven hundred पे एब्जॉर्ब करता है मैक्सिममली तो उसको कहेंगे पी एस फर्स्ट। इस तरह से हम क्या करते हैं, इसको बता सकते हैं। और लाइट रिएक्शन का प्रोडक्ट क्या होता है, तो लाइट रिएक्शन का प्रोडक्ट बताओगे, ऑक्सीजन हो गया, ये हो गया, ये हो गया। तो यही सारी बातें यहाँ पे लिखी हैं। एंटीना हो गया, एंटीना एसेसरी पिगमेंट कहेंगे, ये फिर सिंगल होगा, सिंगल मालिक्यूल रिएक्शन सेंटर का काम करता है पी एस वन में, और वो क्या होता है P six eighty, P S two हो गया और पी सेवन हंड्रेड ये हो गया। तो आगे नेक्स्ट हम लोग को पढ़ना है बच्चों क्या है, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन। ये नेक्स्ट क्लास में हम लोग पढ़ेंगे, दो क्लास और होगा जिसमें ये खत्म हो जाएगा। तो यहाँ तक फोटोसिंथेसिस हम लोगों ने पढ़ा। हम लोगों ने ये पढ़ा कि फोटोसिंथेसिस जो होता है हायर प्लांट्स में भी होते हैं, लोअर में भी होते हैं। लोअर में जैसे क्लेडोफोरा के एंगलमैन ने एक एग्जांपल दिया था जिसमें एरोबिक बैक्टीरिया जो होते हैं वो आके ग्रो करते थे। जो Photosynthetic pigments होते हैं वो क्या होता है, एक स्पेशल स्ट्रक्चर होता है, क्लोरोप्लास्ट होता है, उसके अंदर एक मेम्ब्रेन बाउंडेड स्ट्रक्चर होता है जिसमें क्या कहते हैं, थैलाक्वाइड मेम्ब्रेन कहते हैं। उसी में पिगमेंट सिस्टम होते हैं। पिगमेंट को निकलने के लिए और सेपरेट करने के लिए एक टेक्निक निकालते हैं, उसको कहते हैं Chromatography टेक्निक। Chromatography से सेपरेट कर लेते हैं उसको, फिर हम क्या करते हैं, एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रा देखते हैं। तो एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रा मैक्सिमम जिस पे आता है उसी पे एक्शन स्पेक्ट्रा में आता है। और उसके बाद फिर हमने देखा कि क्या होता है फोटो सिस्टम। तो ठीक है, आज बस इतना के लिए, नेक्स्ट फिर कल मिलते हैं। Thank you.